पर्टिकुलरली सेशन के अंदर हम लोग lot many number of questions करने वाले हैं, जैसे कि हमने पिछले सेशन में किए थे, ठीक है ना। तो अब हमने बहुत सारे क्वेश्चन देखिए, एग्जाम के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोग पढ़ें, लेकिन पढ़ने के साथ साथ इतना ये भी इंपॉर्टेंट है कि हम लोग क्वेश्चंस भी उसके ऊपर करें, और उसके साथ साथ सेकेंडरी इंपॉर्टेंस ये भी आ जाती है कि हम अपनी रैंक के ऊपर भी काम करें। तो इसलिए सबसे पहले मैंने कोशिश की कि आप लोगों को पूरा पूरा टॉपिक पढ़ाया जाए, और टॉपिक पढ़ाने के साथ साथ फिर उसके ऊपर क्वेश्चंस भी कराए जाएं, और अब क्वेश्चंस कराने के बाद अब उसके बाद उसकी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर रैंक इंप्रूवमेंट पे भी काम किया जाए, ठीक है। तो गुड इवनिंग टू एवरीवन, सभी लोग गुड इवनिंग लिखकर मुझे बता सकते हैं, ठीक है ना। और इस सेशन के अंदर मैं बेसिकली आप लोगों के लिए जेई से, एई से, ईएसई से और कुछ अपने द्वारा बनाए हुए क्वेश्चंस लेकर आया हूं, ठीक है ना। अब देखिए, मैंने इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर क्या किया है कि क्वेश्चंस के आगे लिखा नहीं है कि कहाँ का कौन सा क्वेश्चन है। उसका कारण मैं आपको बता देता हूं। उसका कारण यह है कि जब भी, भी हम लोग क्या करते हैं कि जैसे हमने देखा कि ईएसई का क्वेश्चन है, तो हमारे मन के अंदर एक चीज बन जाती है कि यार अगर मैं जेई का पेपर दे रहा हूं तो ईएसई का क्वेश्चन कोई तोप क्वेश्चन होता होगा। ऐसा नहीं होता, ठीक है ना। तो मैंने वो माइंडसेट आपका खत्म कर दिया। अगर मैं लिख देता था कि यार यहाँ पे मेरा सेल्फ बनाया हुआ क्वेश्चन है, तो आपके मन के अंदर एक सवाल आ जाता कि अरे यार ये बनाया हुआ क्वेश्चन, अरे इसको पता नहीं मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा। तो हमें डाउट का जो एक पर्टिकुलरली सिनेरियो है उसको खत्म करना होगा। इसलिए मैंने शुरुआत में ही मेंशन कर दिया कि भाई जेई के क्वेश्चंस हैं इसके अंदर, इस सेशन के अंदर एई के भी क्वेश्चन होंगे, इसके अंदर ईएसई के क्वेश्चन भी होंगे, कुछ क्वेश्चन मेरे बनाए हुए भी होंगे, ठीक है। तो हर तरीके से मैंने क्वेश्चन को यहाँ पे डालने की कोशिश की है, लेकिन कहीं पे भी ये मेंशन नहीं किया कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है या कैसे उस चीज को रखा गया है, ठीक है ना। इससे फायदा यह है कि आपका जो माइंडसेट है वो ब्रेक नहीं होगा और आप सिर्फ क्वेश्चन पे फोकस करेंगे। आपको पता है कि हाँ भाई सब जगह से क्वेश्चन हो सकते हैं, मुझे नहीं पता कि वो कौन सा क्वेश्चन है, ये एई में पूछा गया था या जेई में पूछा गया था या ईएसई में, लेकिन इतना जरूर पता है कि ये क्वेश्चन मुझे लगाना है, यस और नो, ठीक है ना। तो डेली अपना क्लासेस करेंगे 9 पीएम पर, ठीक है ना। अब बात आ जाती है कि हमने बिल्डिंग मटेरियल्स किया है, तो बिल्डिंग मटेरियल्स के बाद एक सब्जेक्ट जो है जो कि है कंक्रीट। कंक्रीट से भी आपके कई सवाल पूछे जाते हैं, तो अगली क्लास के अंदर मैं आप लोगों को कंक्रीट करा दूंगा। और कंक्रीट से भी बेसिकली क्या है, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो बिल्डिंग मटेरियल्स में कंक्रीट जुड़ जाता है और सबसे ज्यादा सवाल सीमेंट और कंक्रीट से आते हैं, उसके बाद ब्रिक्स से आते हैं, फिर किसी टॉपिक से आते हैं, ठीक है। तो कंक्रीट भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, तो हम कंक्रीट कर लेंगे आने वाले सेशन में। अगर सबको मेरी बात क्लियर है तो यस लिखकर मुझे जरूर बताएं जय साहब, ठीक है ना। तो चलिए, उसके बावजूद भी अगर आपको कोई दिक्कत रह जाती है, कोई बात होती है, तो मैं कमेंट सेक्शन में अक्सर बहुत सारे बच्चों की बातें नहीं रीड कर पाता, क्योंकि क्लास के अंदर मेरा फोकस होता है कि मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पढ़ाने पर ध्यान दूं। और उसके बावजूद अगर आपकी कोई दिक्कत रह जाती है, तकलीफ रह जाती है, तो आप मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल करके अपनी बात मुझ तक पहुंचा सकते हैं। Shubham dot Agarwal dot faculty at the rate testbook dot com ये मेरी ईमेल आईडी है, सभी लोग नोट करके रख सकते हैं। और इस क्लास का जो पीडीएफ है मैं एडवांस में बता देता हूं, आप लोगों को मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का नाम क्या है, shubham agarwal sir testbook, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है ना। दूसरी बात मैं यहाँ देख रहा हूँ, एक बच्चे हैं जो कि एसएससी का फॉर्म लेकर थोड़ा सा चिंतित हैं, तो मैं बता देता हूं, देखिए ssc je के फॉर्म को भरने में कुछ कुछ दिक्कत आ रही है, ठीक है ना। एक तो वेबसाइट उनकी बहुत स्लो है, वेबसाइट स्लो होने के बावजूद भी अगर किसी बच्चे का फॉर्म भर जा रहा है तो भर जाने के बाद भी ये दिक्कत आ रही है कि क-, अ, फी भरने के बाद भी कभी-कभी दिखा रहा है not paid. तो जिसने फी भर दी है उसको मैं एक ही बात कहूंगा कि जब आप फी भरते हैं तो फी भरते समय आप लोगों को एक रेफरेंस नंबर मिलता है, ठीक है ना, एक ट्रांजैक्शन नंबर मिलता है, क्योंकि आप ऑनलाइन पेमेंट जब करते हैं तो किसी भी, अ, पेमेंट का ट्रांजैक्शन नंबर होता है। वो नंबर अपने पास नोट करके रखें, बस स्क्रीनशॉट लेकर रखें या नोट करके रखें। और अगर वो आपके पास नोटेड है तो कल को अगर आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होता है या रिजेक्ट हो जाता है किसी भी वजह से, ठीक है ना, तो आप वो ट्रांजैक्शन के बेसिस पर क्या कर सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं एसएससी को कि भैया तुमने मेरा फॉर्म रिजेक्ट कैसे कर दिया जब मैंने पेमेंट करी है। सही बात है। तो इस चीज के बेसिस पे, और इसमें मेरे को लगता है कि वो अभी वो स्लो चल रही है वेबसाइट, तो वो अभी दिखा रहा है येट not paid, लेकिन वो प्रोसेस होने के बाद पेड दिखा देगा। लेकिन उसके बावजूद भी प्रॉब्लम आती है तो आपके पास वो ट्रांजैक्शन नंबर लिखा हुआ है। राइट है गाइस, यस और नो? ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की। सभी लोगों के, सभी स्टूडेंट्स के लाइक के साथ इस सेशन के अंदर, और पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिलेगा। खास बात यह है कि कल से मैं आप लोगों के लिए एक और स्पेशल क्लास शुरू कर रहा हूं जो कि टेस्टबुक की एप्लीकेशन पर होगी, और टेस्टबुक की एप्लीकेशन को बस आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। और मैं आप लोगों के लिए रैंक इंप्रूव करने के लिए एक क्लास कल से शुरू करूंगा, ठीक है ना, जिसका नाम होगा रैंक इंप्रूवमेंट क्लास। ये शाम 4 बजे होगी। That will be absolutely free class in Testbook application. ठीक है, तो आप सब लोग ये क्लास भी कर सकते हैं ताकि आप इंप्रूव कर सकें। ठीक है, चलिए, तो ईएससी पे, एई पे, जेई पे, सेल्फ डिजाइन क्वेश्चन, सारे तरीके के क्वेश्चन मैंने डाले हैं। इसके अंदर बस आप लोगों को एक काम करना है कि जितने क्वेश्चन आज इस सेशन के अंदर हम अटेम्प्ट करने वाले हैं, ठीक है ना, आपको काउंट करने हैं कि टोटल आपने कितने अटेम्प्ट किए, उसमें कितने सही किए और कितने गलत किए। फॉर सपोज आप 50 क्वेश्चन करते हैं, 50 में से 30 सही करते हैं, 20 गलत करते हैं, तो आखिरी में आपको अपना रिजल्ट कैसे बताना होगा सेशन के एंड में, 30/20/50, ठीक है ना। तो कुछ इस तरह से आप लोगों को अपना क्या यहां पर रिजल्ट क्रिएट करना होगा सेशन के आखिरी में। अगर सबको मेरी बात क्लियर है तो क्लियर लिख देंगे और हम शुरू कर सकते हैं आज का दमदार session. Yes everyone please comment, yes everyone please comment, yes clear है, यस सबको अगर ये बात क्लियर है, ठीक है ना, क्योंकि देखिए अपना एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, हम दुनिया से झूठ बोल सकते हैं, अपने आप से नहीं, ठीक है। चलिए, तो अरे यार तुम्हारा जवाब ही इतना स्लो चल रहा है, बिल्कुल थके हारे आए हो मुझे लग रहा है ऐसा, ठीक है ना भाई। आने वाले समय में देश को रिप्रेजेंट करना है यार, बी, बी क्लियर यार। यस, चलिए शुरुआत करते हैं। The number, ये कल आपका होमवर्क क्वेश्चन था, काफी सारे बच्चों ने इसका आंसर दिया, बहुत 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 क्या कहते हैं अच्छा आप लोगों ने लिखा, मैंने कमेंट सेक्शन में देखा, और मैं एक इसके ऊपर स्पेशल वीडियो भी बनाऊंगा कि जिस जिसने बच्चे ने, मैंने जो दो सेशंस के अंदर आप लोगों को होमवर्क क्वेश्चंस दिए हैं मार्क होम के, ठीक है ना, उसमें किसने कितना अच्छा आंसर दिया है उसके ऊपर एक प्रॉपर रिव्यू दिया जाएगा आपको, ठीक है ना। The number of minerals arranged in the Mohs scale of hardness is 8, 10, 12 या फिर 15। तो मुझे अच्छे से पता है कि Mohs scale basically hardness of the stones निकालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और हार्डनेस ऑफ the जो स्केल है मोह स्केल पे बेसिकली हम 10 मिनरल की बात करते हैं तो 10 हो जाएगा, जिसमें कि आपसे वैल्यू पूछी जा सकती है। तो कैल्साइट की आप याद रखेंगे 3, जिप्सम की याद रखेंगे 2, ठीक है ना, क्वार्ट्ज की याद रखेंगे सात और डायमंड की याद रखेंगे दस। तो जिस जिसकी वैल्यू याद है आप कमेंट करके साथ साथ मुझे बताते रहेंगे, ठीक है ना। Dash is use for surface painting and renewal coats, ठीक है ना, R T two, R T three, R T four या आर टी फाइव। देखिए अलग अलग ग्रेड्स के यहाँ पर क्या होते हैं, ठीक है ना, आ, तार होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे आरटी लिखा है तो रोड तार, आरटी का मतलब क्या है, रोड तार, रोड तार ग्रेड टू, रोड तार ग्रेड थ्री, रोड तार ग्रेड फोर या फिर रोड तार ग्रेड फाइव। इंजीनियरिंग सर्विसेज में रोड तार ग्रेड फाइव के ऊपर सवाल पूछा गया था, लेकिन यहाँ पे surface painting and renewal coats के लिए पूछा गया है, ठीक है ना। तो रिन्यूअल कोट्स के लिए जो हम ग्रेड इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, तार का, वो है ग्रेड थ्री। तो यहां पर आंसर तो क्या बन जाएगा, थ्री बन जाएगा। लेकिन इंजीनियरिंग सर्विसेज के अंदर एक सवाल जो पूछा गया वो रोड तार ग्रेड फाइव के लिए पूछा गया, और रोड तार ग्रेड फाइव ग्राउटिंग के पर्पसेस से इस्तेमाल किया जाता है। और इससे ईएससी के अलावा एक जेई के पेपर में भी पूछा जा चुका है सेम सवाल, आरटी फाइव किस ग्रेड के लिए इस्तेमाल होता है। तो सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, फॉर the grouting purpose इस्तेमाल होता है। आरटी वन जो होता है सरफेस पेंटिंग एग्रेसिव कंडीशंस में, जहां पे कंडीशन बहुत ज्यादा फेवरेबल नहीं होती, लेकिन आरटी टू का आप इस्तेमाल सरफेस पेंटिंग ऑफ रोड्स में कर सकते हैं एक नॉर्मल कंडीशन के अंदर। आरटी थ्री रिन्यूअल कोर्स के लिए इस्तेमाल कर दिया जाता है, और आरटी फोर का इस्तेमाल जो है वो बेस कोर्सेज में किया जाता है गाइस, ठीक है। तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा आपका, आरटी थ्री बन जाएगा। चलिए बहुत अच्छे। Identify the defect in timber which is not caused by seasoning of timber. इनमें से कौन सा ऐसा है डिफेक्ट जो कि सीजनिंग ऑफ टिम्बर की वजह से नहीं होता? टिम्बर के अंदर देखिए कई तरीकों से डिफेक्ट आ जाते हैं। अब कई सारे बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम आती है कि उनको ये नहीं पता, याद रहता है कि भाई कौन सा डिफेक्ट किस वजह से है। अगर आपके साथ भी सेम प्रॉब्लम है तो येस और नो में आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है ना। तो मैं अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन जो दिए गए हैं, चेक, स्प्लिटिंग, वार्पेज या फिर नॉट। तो मैंने इसके लिए एक टेबल भी आज क्रिएट कर दी है, पहली बार ही क्रिएट करी है आज, ठीक है ना, कि भाई कौन सा डिफेक्ट जो है बेसिकली किस वजह से होता है, तो एक ही टेबल के अंदर सब मर्ज कर दिया। तो कन्वर्जन जो है, जब कन्वर्जन हम टिम्बर का सही से नहीं करते तो chip mark defect, vein defect, torn grain defect या डायगोनल ग्रेन डिफेक्ट हो सकता है। जब इंसेक्ट्स यानी कि अगर वहां पर कीड़े खा जाए लकड़ी को, ठीक है ना, तो marine borers, beetles, termites, termites बोले तो दीमक, व्हाइट आंट्स, ठीक है ना, सीजनिंग की वजह से bow defect, check defect, collapse, cup, twist, split या फिर वार्प डिफेक्ट। अब यहां पर फंगी की वजह से होता है blue rot, sap stain, dry rot, wet rot, heart rot, लकड़ी का सड़ जाना, ठीक है ना। एबनॉर्मल ग्रोथ की वजह से knot, rind gall, shake, twisted fibre, druxiness. तो अब यहां पर कह रहा है सीजनिंग की वजह से कौन सा नहीं होता, तो सीजनिंग की वजह से चेक डिफेक्ट होता है, ठीक है ना, स्प्लिटिंग डिफेक्ट होता है, वार्पेज होता है, लेकिन नॉट एक ऐसा डिफेक्ट है जो कि एबनॉर्मल ग्रोथ की वजह से बेसिकली हमें देखने को मिलता है। तो आंसर क्या हो जाएगा गाइस, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, D will be the right answer. Abnormal growth हो जाना, एबनॉर्मल ग्रोथ ये नॉट्स में क्यों हो रही है? क्योंकि यहाँ पे हमने इम्प्रॉपरली रिमूव कर दिया है एक सेक्शन ऑफ द ट्री को, जिसकी वजह से उसके अंदर क्या एक गांठ बन गई है, ठीक है ना। वो गांठ की वजह से उसकी जो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में स्ट्रेंथ है वो कम हो जाती है, और लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में स्ट्रेंथ कम हो जाने की वजह से हम उसे क्या कहते हैं, डिफेक्ट कहते हैं। That is not a defect. चलिए अगला सवाल यह है, the dimension of four types of burn clay bricks P Q R S. तो भाई पी क्यू आर एस चार अलग अलग टाइप की ब्रिक्स दी गई हैं, उनके डायमेंशन दिए गए हैं ये, ठीक है ना। कहता है which of the which of them as per I S 1077, मैंने बोला था 1077 खास याद रखना है, falls in the category of standard modular size of normal burn clay building brick. तो मेरे को पता है कि normal burn clay building brick का जो साइज होता है वो कितना होता है, 19 इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमीटर, यानी कि 190 इंटू नब्बे इंटू नब्बे एम एम, ठीक है ना। तो अब मुझे ये पता चल गया। अब इसके साथ साथ मैंने कहा कि भाई क्या ये वो साइज है पी का? नहीं है। क्यू का? नहीं है। आर का 190 100 गलत है भाई, ठीक है ना। एस का 190 इंटू नब्बे इंटू नब्बे एम एम, यानी कि एस वाला जो है वो 1077 के हिसाब से है, और आंसर क्या बन जाएगा, 2 बन जाएगा, या फिर आप कह सकते हैं बी बन जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छे गाइस। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है ना। अच्छा एक सवाल आपसे और पूछा जा सकता है, तो मैंने इसमें एडिशन किया था कि आपसे ब्रिक टाइल का साइज पूछा जा सकता है। तो ब्रिक का साइज कितना होता है, 190 इंटू नब्बे इंटू नब्बे होता है एमएम में, लेकिन ब्रिक टाइल का साइज होता है, एडिशनली ऐड किया था मैंने आज ही, 190 इंटू नब्बे इंटू चालीस एम एम, ठीक है ना। बस इसमें जो थिकनेस है वो चेंज हो जाती है, और वो कितनी हो जाती है, 40 एमएम हो जाती है गाइस। कितनी हो जाती है, 40 एमएम हो जाती है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। The defect in painting work is indicated as the loosening of certain portion of paint films due to failure of bond or lack of adhesion with the with the undercoat. The defect is known as. यहाँ पे कह रहे हैं कि हम पेंट के अंदर एक डिफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है, और वो डिफेक्ट इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि पेंट और जिसके ऊपर हमने पेंट लगाया, मान लेते दीवार पे पेंट लगाया है, उसके बीच में प्रॉपर एडेशन नहीं डेवलप हो पाया, और ये प्रॉपर एडेशन अगर नहीं डेवलप होता है तो पेंट छूट जाएगा, और हमारे लिए तो ये डिफेक्ट है। इस डिफेक्ट को क्या कहते हैं, blooming defect, spongification defect, flaking defect या क्रॉलिंग डिफेक्ट। ठीक है, क्रॉलिंग डिफेक्ट को एक और नाम से जाना जाता है, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। देखिए ब्लूमिंग डिफेक्ट बेसिकली तब होता है जब ग्लॉसी पैचेस डेवलप हो जाते हैं, ब्लूम हो जाना, ठीक है ना। आ, नहीं नहीं, ब्लूमिंग डल पैचेस की वजह से होता है, फ्लैशिंग डिफेक्ट होता है बेसिकली आ, ग्लॉसी पैचेस डेवलप होने की वजह से, ठीक है ना। तो ये तो हो जाएगी डल पैचेस की। नहीं, स्पॉनिफिकेशन बेसिकली होता है एल्कलीज की वजह से, एल्कलीज की वजह से बेसिकली पेंट खराब हो जाता है और बड़े बड़े हिस्सों में पैचेस के फॉर्म में छूटने लगता है, ठीक है ना। Flaking defect, flaking defect basically जब होता है जब डिटैचमेंट ऑफ द फिल्म होनी पड़ती है ड्यू टू पुअर एडेशन, और पुअर एडेशन तब डेवलप होता है जब आप सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑयल नहीं मिलाते पेंट में, क्योंकि पेंट के अंदर जब आप सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑयल मिलाएंगे, ठीक है ना, तभी एक अच्छा पेंट तैयार होगा और एडेशन डेवलप होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर पुअर एडेशन फ्लेकिंग हो सकता है। क्रॉलिंग को हम एक और नाम से जानते हैं, दैट इज रिंकलिंग डिफेक्ट। और रिंकलिंग डिफेक्ट जो होता है वो थिक लेयर अगर आप पेंट की अप्लाई कर देते हैं और वहां पे अनइक्वल श्रिंकेज, अंदर वाली लेयर सही से सूख नहीं पाएगी, ऊपर वाली लेयर जो है सूख जाएगी। अब ऊपर वाली सूख कर श्रिंकेज ज्यादा दिखाएगी, अंदर वाली दिखाई नहीं पाएगी क्योंकि उसमें क्या हो पाया है, वो सूख ही नहीं पा रही है। तो अनइक्वल श्रिंकेज की वजह से झुर्रियां पड़ने लग जाती हैं, क्रॉल, रिंकल पड़ने लग जाते हैं, उसी को रिंकलिंग डिफेक्ट कहा जाता है। तो हालांकि यहाँ पे ऑप्शन जो बनेगा आपका गाइस वो बन जाएगा flaking defect. So C will be the right answer. बहुत अच्छे जी साहब। अकॉर्डिंग टू IS 800, IS 800 के हिसाब से, अब देखिए सवाल जो है बिल्डिंग मटेरियल्स का कह लीजिए चाहे स्टील का कह लीजिए, एक ही बात है, ठीक है ना। The recommended values of following physical properties, unit mass, modulus of elasticity and Poisson's ratio of structural steel. तो मैंने कल ही आपको इनकी सारी वैल्यूज दी थी, मैंने बोला था बेसिकली पूछी जा सकती हैं। अब एक ही क्वेश्चन के अंदर तीन वैल्यू पूछ ली है, तो मैं जानता हूं कि जो डेंसिटी थी वो कितनी थी, 7850 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है ना। आपका यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कितना था, 2 into ten to the power five newton per mm square, और पॉइजन्स रेशियो कितना था, 0.3, यानी कि इस हिसाब से ए ऑप्शन ही बन जाएगा। इस हिसाब से क्या बन जाएगा, ए बिल्कुल सही ऑप्शन बन जाएगा, ठीक है। तो परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए। बहुत अच्छे गाइस, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। In conducting a standard consistency test of ordinary Portland cement using Vicat's apparatus as per IS 4031, what is the penetration depth of the needle from the top of the Vicat's mold for the paste to have normal consistency? तो जब आप नॉर्मल कंसिस्टेंसी टेस्ट करते हैं तो उसके अंदर क्या इस्तेमाल करते हैं, वाइकेट्स एपरेटस का इस्तेमाल करते हैं। इस वाइकेट्स एपरेटस में हमने देखा है कि हमें पेनिट्रेशन कराना पड़ता है और ये पेनिट्रेशन लगभग लगभग 33 से 35 mm के आसपास या फिर 33 से बहुत ज्यादा 37 mm के आसपास होना चाहिए, ठीक है ना, from the top of the mould. और मोल्ड की जो हाइट होती है वो कितनी होती है, मोल्ड की हाइट कितनी होती है, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे क्योंकि ये भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि प्लंजर का वेट कितना होता है, 300 ग्राम, ठीक है ना। जो इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट करते हैं उसके अंदर शेप ऑफ द निडल क्या होता है, square. Final setting time test के अंदर क्या होता है, सर्कुलर, ठीक है। तो ये सब सवाल आपसे बनते हैं। बहुत अच्छे, 40 mm हाइट होती है, बहुत बढ़िया। ये देखिए यहाँ पे मेंशन भी करी हुई है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगला question, according to IS 300, हम कल से भी ज्यादा क्वेश्चंस करने वाले हैं आज की क्लास के अंदर। अकॉर्डिंग टू I S 303, ठीक है ना, आपको बताना है the thickness of ply board, ठीक है ना, हमने प्लाईवुड पढ़ा था, ठीक है, कह रहा है इन अ थ्री प्लाई बोर्ड, तो थ्री प्लाई है, इंजीनियरिंग सर्विसेज का ही सवाल है और अभी रिसेंटली 2023 में ही पूछा गया है, ठीक है। तो तीन प्लाई बोर्ड की जो थिकनेस होती है वो कितनी होती है? तीन प्लाई के जो बोर्ड आते हैं वो तीन एम एम, पांच एम एम, सात एम एम, नौ एम एम, तीन एम एम, चार एम एम, पांच एम एम, छह एम एम, चार एम एम, पांच एम एम, छह एम एम, सात एम एम, दो एम एम, तीन एम एम, चार एम एम या छह एम एम, ठीक है। तो देखिए अलग अलग आंसर आ रहे हैं, ए और बी में बच्चों का कंफ्यूजन चल रहा है, तो मैंने पूरी टेबल आपको दी थी, तीन प्लाई, पांच प्लाई, सात प्लाई, नौ प्लाई, ग्यारह प्लाई या उससे ज्यादा प्लाई की है। अब तीन प्लाई के केस में तीन एम एम की हो सकती है, चार एम एम की हो सकती है, पांच एम एम की हो सकती है और छह एम एम की हो सकती है। तो इस हिसाब से आंसर क्या बन जाएगा? बी बन जाएगा। बहुत अच्छे, देखिए काफी सारे बच्चों ने आंसर ए दिया है, तो इसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, ठीक है। तो हमें इन्हीं छोटी छोटी बातों का ख्याल रखना है और इसीलिए हम इस सेशन को कर रहे हैं ताकि जो गलती करनी है वो यही करनी है, एग्जाम में नहीं करनी। गलतियां यहाँ पे हो जाएंगी, टेंशन क्लियर हो जाएगी, क्योंकि हम गलती करके सीखते हैं और अगर वही गलती एग्जाम में करेंगे तो फिर एक साल लग जाएगा सीखने में। सही बात है, यस। चलिए बहुत अच्छे। According to following construction materials, identify the one having the minimum value of density. आपको मिनिमम वैल्यू ऑफ डेंसिटी बतानी है, ठीक है। तो वाटर की सबसे कम होती है या स्टील की होती है या ब्रिक की होती है या ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की। तो पानी की होती है एक हजार केजी पर मीटर क्यूब, स्टील की होती है seven eight five zero KG per metre cube, brick की होती है लगभग लगभग मैं नॉर्मल ब्रिक की मैक्सिमम भी चले जाता हूं तो दो हजार केजी पर मीटर क्यूब, सीमेंट की होती है चौदह सौ चालीस केजी पर मीटर क्यूब। अब इस हिसाब से अगर मैं देखता हूं तो सबसे कम किसकी है? पानी की है। हालांकि मैंने पूरी टेबल भी यहाँ पे अटैच कर दी है क्योंकि जिन जिन की पूछी जाती है, जैसे कि एक आप और याद रखेंगे ग्लास की डेंसिटी that is two five three zero, लिखकर बताएंगे ग्लास, क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है जो कि हमने देखा है रिसेंट ईयर्स में उभर के आया है, तो इसकी डेंसिटी भी पूछी जा सकती है। और पच्चीस सौ तीस केजी पर मीटर क्यूब बिटुमिन की पूछी जा सकती है एक हजार चालीस केजी पर मीटर क्यूब, लिखकर बताएंगे एक हजार चालीस केजी पर मीटर क्यूब। इसके अलावा स्टील तो मैंने बता ही दिया, ग्रेनाइट स्टोन नहीं, नहीं छोड़ दो, ठीक है, ये दो आप याद रखेंगे, ठीक है, ये खास ध्यान रखेंगे, मैंने मार्क भी कर दिया इसीलिए टेबल में। चलिए बहुत अच्छे। Arrange the bulk compound composition, C three A है, सी फोर ए एफ है, सी थ्री एस है, सी टू एस है, in ordinary Portland cement in the increasing order, increasing order में लगाना है, least to maximum of their percentage composition, ठीक है ना, परसेंटेज कॉम्पोजिशन के हिसाब से लीस्ट से मैक्सिमम की तरफ, ठीक है ना। तो मैक्सिमम हमें पता है कि किसका था भाई, बड़े भैया का था सी थ्री एस का, तो आखिरी में सी थ्री एस होना चाहिए।
ठीक है ना। उससे कम कॉम्पोजिशन में किस, उससे कम परसेंटेज किसकी होती है, छोटे भैया की होती है, सी टू एस की होती है, डाई कैल्शियम सिलिकेट। तो ऑप्शन जो बनना चाहिए वो फोर ही बनना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है ना। टू वन टू जो आपने यहाँ पे लगा दिया है सी थ्री है, सी थ्री तो maximum heat of hydration produce करता है जी, ठीक है। तो यहाँ पे ये तो बन ही नहीं सकता है, तो तितर बितर हो रखा है, ठीक है। फिर भी मैं परसेंटेज आपको दे देता हूँ। सी थ्री एस की जो परसेंटेज है वो मैंने पिछली क्लास में भी आपको दी थी, that is 45 to 65 percent. C three A की जो परसेंटेज है चार से पच्चीस परसेंट, सी फोर एफ की नौ से ग्यारह परसेंट, सी टू एस की पंद्रह से पैंतीस परसेंट। तो इस हिसाब से जो मैक्सिमम आपका जो अलाइनमेंट बनना भी चाहिए, अगर परसेंटेज नहीं भी याद था तो भी हमने बना लिया था, याद है तो तो बहुत ही अच्छी बात है। और इस हिसाब से आंसर क्या बन जाएगा जी साहब, डी बन जाएगा। परफेक्ट है जी। चलिए, according to I S one four three one five nineteen ninety five the maximum thickness of commercial veneers produce from wood is, ठीक है ना। देखिए वीनर्स की जो एक्चुअली में थिकनेस होती है, ठीक है ना, वो कितनी होती है, मैंने अभी आपको रिसेंटली ही क्लास में बताया है कि जो वीनर्स की जनरली थिकनेस होती है that is bit maximum लगभग 0.6 mm के आसपास जाती है। लेकिन कमर्शियल फॉर्म्स के लिए, ठीक है ना, मैंने आपको ये क्लास में भी सिखाया था क्वेश्चन कि कमर्शियल फॉर्म्स के लिए ये मैक्सिमम थिकनेस जो जाती है वो 6 mm जाती है, और इस हिसाब से आंसर जो बन जाएगा वो ए बन जाएगा, ठीक है, परफेक्ट है। चलिए जय साहब, अगला जो है वो है कि आपको मैच द फॉलोइंग करनी है। आ, लिस्ट वन में चार दिए गए हैं और लिस्ट टू के अंदर पांच दिए गए हैं, ठीक है। तो देखिए specific gravity, setting time, soundness, fineness, और ये किससे, ये प्रॉपर्टीज किससे निकाली जाती हैं, ठीक है ना, कौन से एपरेटस से। तो भाई देखिए हो सकता है कई बच्चे स्पेसिफिक, अगर मैं सही मान के चल रहा हूं तो यस और नो में मुझे जरूर बताएंगे कि स्पेसिफिक ग्रेविटी का बच्चे ज्यादातर नहीं लगा पाते, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, सेटिंग टाइम तो आपको पता है, सेटिंग टाइम बेसिकली निकालते हैं वाइकेट्स एपरेटस की मदद से। तो भाई मैं यहाँ पे चले जाता हूँ, क्यू के साथ फाइव होना चाहिए, क्यू के साथ फाइव तीन में है। साउंडनेस जो है वो बेसिकली लाइम के लिए ली चैटलियस एपरेटस से और लाइम एंड मैग्नीशिया के लिए ऑटोक्लेव से। तो यहाँ पे ली चैटलियस फ्लास्क दिया हुआ है, एपरेटस नहीं दिया है, तो साउंडनेस के लिए ऑटोक्लेव हो जाएगा और आर के साथ फोर आ जाएगा, आर के साथ फोर दो ऑप्शन में। अब देखिए दो ही ऐसे ऑप्शन हैं जो कि एक साथ आए किसी भी ऑप्शन के अंदर और कोई सब में अलग अलग जा रहा है, तो आंसर वैसे तो बी हो जाना चाहिए। चलिए फिर भी फाइननेस पे आ जाता हूं। फाइननेस निकाली जाती है ब्लेन्स एयर परमेबिलिटी टेस्ट से, और स्पेसिफिक ग्रेविटी हम निकालते हैं किससे, ली चैटलियस फ्लास्क से। तो भैया पी के साथ टू होना चाहिए, और देखिए इसी ऑप्शन में पी के साथ टू भी है, तो बी आपका एक परफेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, और मैंने इसके लिए एक परफेक्ट टेबल भी बना के आप लोगों को दे दी है ताकि आप कल को अच्छे से रिवीजन भी कर सकें। कल का पीडीएफ सबको मिल गया था, सबने डाउनलोड कर लिया था जी टेलीग्राम ग्रुप से, क्या सभी ने डाउनलोड कर लिया था? अगर सबने डाउनलोड कर लिया था तो हम सबके साइन के साथ या हार्ट के साइन के साथ मुझे बता देंगे, ठीक है ना, क्योंकि मुझे पता नहीं चल पाता है, मैं डाल तो देता हूं लेकिन मुझे पता नहीं चल पाता कि वाकई में आपने डाउनलोड कर लिया या नहीं कर लिया है। हाँ जी, ठीक है ना।
हाँ, तो मैंने सारे पूरे बिल्डिंग मटेरियल्स के भी डाले थे और उसके साथ साथ महाकुंभ सेशन के भी पूरे डाल दिए थे। हाँ जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ज्यादातर बच्चे, और जिसका रह भी गया वो अपना आज टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके डाउनलोड कर लेना, ठीक है, ओके। हाँ, तो देखिए स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, डरने का नहीं है, ठीक है। कह रहा है the following statement S1 है और S2, दो स्टेटमेंट दिए हैं, pertain to the effect of moisture content the wood, कि अगर लकड़ी के अंदर मॉइस्चर है तो, ठीक है। कह रहा है S1 the mechanical properties of wood are not materially affected by reduction of moisture content up to fibre saturation point. सबसे पहले तो आपको समझना है कि फाइबर सैचुरेशन पॉइंट होता क्या है। एक लकड़ी के अंदर जो पानी होता है, ठीक है ना, वो दो जगह पे प्रेजेंट होता है, एक उसकी सेल वॉल्स में और एक कैविटी के अंदर, ठीक है ना। सेल वॉल वाला पानी हमारे किसी काम का नहीं है, लेकिन जब हम क्या करते हैं, सीजनिंग ऑफ टिम्बर करते हैं, तो बेसिकली उसमें से मॉइस्चर को रिड्यूस करते हैं, और मॉइस्चर रिड्यूस करके बेसिकली जो कैविटी के अंदर पानी प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। अब कैविटी के बियॉन्ड अगर मैं क्या करता हूं, उसमें से पानी को रिमूव करता हूं, तो कैविटीज में से जितना पानी होता है जैसे ही रिमूव होता है वो अपने फाइबर सैचुरेशन पॉइंट को पहुंच जाती है। अब फाइबर सैचुरेशन पॉइंट के बियॉन्ड अगर मैं उसमें मॉइस्चर को रिड्यूस करता हूं तो क्या होता है, लकड़ी के अंदर श्रिंकेज देखने को मिलता है। अब स्टेटमेंट को देख लेते हैं, हमने आसान भाषा में समझ लिया है, ठीक है ना। Mechanical properties of wood are not materially affected by reduction of moisture content up to fibre saturation point, ठीक है ना। तो देखिए फाइबर सैचुरेशन पॉइंट के बियॉन्ड अगर आप मॉइस्चर कंटेंट को रिड्यूस करते हैं तो उसमें श्रिंकेज देखने को मिलेगा, ठीक है ना। दूसरा कह रहा है shrinkage of wood in the longitudinal direction is greater when compare to radial and tangential direction. देखिए हमेशा लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में जो श्रिंकेज है वो कम में देखने को मिलेगा और रेडियल या फिर टेंजेंशियल डायरेक्शन में आपको श्रिंकेज ज्यादा देखने को मिलेगा। तो ये स्टेटमेंट तो आपका फॉल्स हो गया और ये पहला वाला तो ट्रू था ही। तो पहला आप कह सकते हैं S1 is true and S2 is false, यानी कि बी आपका परफेक्ट आंसर, ठीक है भाई। चलिए तो यहाँ पे ना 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 S2 true कैसे हो जाएगा दोस्त, S2 true तो हो ही नहीं सकता ना। लॉन्गिट्यूडनल लकड़ी कभी भी ऐसे श्रिंक नहीं होती है, रेडियल डायरेक्शन में श्रिंक होती है, कभी भी आपने ध्यान दिया हो तो, ठीक है ना, कुछ इस तरह से श्रिंक होती है, ठीक है भाई। According to I S three eight three, I S three eight three के हिसाब से चलना है, maximum quantity of deleterious material, ठीक है ना, except mica in uncrushed fine aggregate. ये एक नया क्वेश्चन मैंने इंट्रोड्यूस किया क्योंकि कई सारे बच्चे एग्जाम में जब जाएंगे तो कुछ कुछ नए क्वेश्चन भी आपको पेपर में देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है कि I S three eight three के हिसाब से अगर मैं चलता हूं तो मुझे बता दीजिए कि मैक्सिमम क्वांटिटी डेलिटेरियस मटेरियल की कितनी हो सकती है अनक्रश्ड फाइन एग्रीगेट के अंदर, ठीक है ना। अगर मैं उसको परसेंटेज बाय मास के टर्म्स में देखता हूं, देखिए अगर आप I S three eight three में जाएंगे तो आपको यहाँ पे डेलिटेरियस मटेरियल के लिए, ठीक है ना, जैसे कि कोल और लिग्नाइट के लिए, क्ले लम्प्स के लिए, जिन पार्टिकल का साइज 75 माइक्रोन से छोटा है उनके लिए, फ्रेगमेंट्स के लिए, शेल के लिए और डेलिटेरियस मटेरियल के लिए। तो ध्यान देने की बात यह है कि अगर आप देखेंगे तो कोल और लिग्नाइट का एक परसेंट दिया है फाइन एग्रीगेट अनक्रश्ड फॉर्म में, ठीक है ना। क्ले लम्स का एक परसेंट, मटीरियल जिनका 75 माइक्रोन से छोटा पार्टिकल साइज है उनका तीन परसेंट, शेल का एक परसेंट और टोटल परसेंटेज जो है अगर देखा जाए तो पांच परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकती, not greater than five percent. Deleterious materials कौन से मटेरियल होते हैं, क्या मुझे कोई कमेंट करके बता सकता है? यस यस, क्या डेलिटेरियस मटेरियल्स कौन से मटेरियल होते हैं, क्या कोई मुझे कमेंट करके बता सकता है? एनीवन? यस जय साहब, नहीं आता है तो नहीं आता लिख देंगे। हाँ देखिए सिंपल है, एक बहुत अच्छी चीज आपको सिखाता हूं। कभी भी कोई ऐसा पेपर देने के लिए जाएं जहां पर इंटरव्यू भी होता है और अगर आपको किसी सवाल का जवाब नहीं आता तो आप स्ट्रेट अवे ये बताएंगे कि sir I have no idea about it, ठीक है ना। बहुत अच्छे नितेश जी, डेलिटेरियस मटेरियल्स वो मटेरियल है जो कि एक तरह से हार्मफुल मटेरियल है उस पर्टिकुलर मटेरियल के लिए, ठीक है ना। तो इसीलिए इसके अंदर उनकी परसेंटेज पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे नितेश जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सीमेंट मोटार और fluid consistency used to fill void and joints in masonry and to repair the crack is known as gunting and permeability, gunting, permeability या ग्राउट। तो देखिए सिंपल सा सवाल है, कह रहे हैं कि मैं सीमेंट मोटार को भरता हूं किसके अंदर, एक फ्लूइड की तरह भर देता हूं किसके अंदर, किसी वॉइड या फिर किसी जॉइंट के अंदर। अगर कोई मैसनरी वर्क कर रखा है, जैसे पत्थर की दीवार है या ईंट की दीवार है, उसमें किसी तरह का क्रैक डेवलप हुआ उसको रिपेयर करने के लिए, तो उसकी रिपेयरिंग के लिए जब मैं यहाँ पर सीमेंट मोटार फिल करता हूं उसे ग्राउटिंग कहा जाता है। गंटिंग बेसिकली क्या है कि अगर मुझे प्लास्टरिंग करनी है और मैं किसी गन की मदद से वो प्लास्टरिंग कर रहा हूं, प्रेशराइज्ड प्लास्टरिंग कर रहा हूं, तो उसे गंटिंग कहा जाता है, ठीक है ना। तो गंटिंग नहीं हो सकता, it will be grouting. बहुत अच्छे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है, which of the following form of PVC with respect to paint, ठीक है ना। पीवीसी जो है वो होता है पिगमेंट वॉल्यूम कंसंट्रेशन नंबर, और pigment volume concentration number is the ratio of कितना वॉल्यूम ऑफ पिगमेंट है उस पेंट के अंदर और क्या total volume of non volatile, ठीक है ना, नॉन वॉलेटाइल मटेरियल है, यानी कि टोटल अमाउंट ऑफ पेंट के अंदर लगभग कितना पिगमेंट है। और अगर मैं ये रेशियो देखता हूं तो ये रेशियो जितना ज्यादा होता है पेंट की ग्लॉसीनेस उतनी कम होती है। जितना पीवीसीएन का number, pigment volume concentration number जितना छोटा होगा, पेंट उतना ही ज्यादा ग्लॉसी होगा। जैसे कि अगर प्राइमरी या अंडर कोट्स के लिए पूछा जाए तो सेमी ग्लॉस पेंट जो है उसका 30 से 50, ठीक है ना। प्राइम कोट अगर आपको मेटल्स पे करना है तो एक पेंट का पीवीसीएन कितना होना चाहिए, 25 से 40। ये सब एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। प्राइम कोट अगर आपको वुड पे करना है तो 35 से 40, ठीक है। तो ये सब आपको याद रखने हैं, मैं इसलिए एडिशनल चीजें भी ऐड कर रहा हूं ताकि एक क्वेश्चन की मदद से आप दो दो तीन तीन चार चार क्वेश्चन के लिए तैयार हो सकें। तो अगर एक सेशन के अंदर मैं 100 क्वेश्चन आपको कराता हूं तो बेसिकली आप 200-300 क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाते हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Lime is obtained by burning limestone at temperature of about, तो देखिए लाइमस्टोन जो है बेसिकली हम क्या करते हैं, उसको हीट करते हैं, और कितने टेम्परेचर पर, 800 से 900 डिग्री सेल्सियस पर। उस हीटिंग के प्रोसेस को क्या कहा जाता है, आप कमेंट करके बताएंगे। तो इससे लाइम ऑब्टेन होता है और उसमें से एक गैस रिलीज होती है जिसको हम कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। इस रिएक्शन को कैल्सिनेशन ऑफ लाइमस्टोन कहा जाता है, ठीक है ना। तो 800 से 900 डिग्री सेल्सियस यानी कि 800 will be the right answer. बहुत अच्छे। When pure gypsum is heated to 205 degree Celsius, it loses its luster. Luster मतलब उसका शाइन चला जाता है। And due to loss of water of crystallization, its specific density, specific density मतलब डेंसिटी पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है, यानी कि sorry weight per unit volume, यानी कि यूनिट वेट की बात कर रहा है। Unit weight increases from dash to dash. तो देखिए ध्यान देने की बात यह है कि प्योर जिप्सम, जिप्सम जो होता है दैट इज कैल्शियम सल्फेट, ठीक है ना, डाइहाइड्रेट टू एच टू ओ। जब आप इसको क्या करते हैं, हीट करते हैं, तो भाई यहाँ पे से इसमें जो पानी है वो इवेपोरेट हो जाता है, जिसकी वजह से बेसिकली ये क्या कर जाता है, इसकी डेंसिटी बढ़ जाती है, क्योंकि अपने नॉर्मल फॉर्म में gypsum is very soft material, आप चाहें तो हाथ से इसको खरोच सकते हैं इजीली, ठीक है ना। लेकिन जब आप इसको हीट कर देते हैं तो हीट करने की वजह से इसकी डेंसिटी जो है वो 2.3 से बढ़कर 2.95 हो जाती है, क्योंकि इसमें से मॉइस्चर का लॉस हो जाता है, ठीक है ना। और इसी को आप सीमेंट के अंदर इस्तेमाल करते हैं एज अ रिटार्डर। किसमें इस्तेमाल करते हैं, सीमेंट में। किसकी तरह, रिटार्डर की तरह गाइस, ठीक है। तो 2.3 से कितनी हो जाती है, 2.95 हो जाती है, और ये थोड़ा सा एक हार्ड कन्वर्ट हो जाता है हार्ड में। तो इसलिए हमने क्या कहा था, आप याद करेंगे तो हमने जब हम पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट बना रहे थे तो हमने कहा था हार्ड बर्न जिप्सम, कि भाई जिप्सम को थोड़ा सा जलाकर 10 से 15% हार्ड फॉर्म में मिला दो, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। The cement use for grouting operations in large structures, तो ग्राउटिंग ऑपरेशंस के लिए कौन सा सीमेंट इस्तेमाल किया जाता है, low heat cement, super sulphated cement, Portland pozzolana cement या क्विक सेटिंग सीमेंट। किस सीमेंट का इस्तेमाल बेसिकली आप लोग ग्राउटिंग के पर्पज से करते हैं?
ग्राउटिंग के पर्पज से अगर देखा जाए तो हमें एक ऐसा सीमेंट चाहिए जो जल्दी सेट हो सके, और जल्दी सेट होने की प्रॉपर्टी जो है सबसे ज्यादा किसमें होती है? क्विक सेटिंग सीमेंट में होती है। तो क्विक सेटिंग सीमेंट को बेसिकली दो पर्पस, मेजर पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है, एक अंडर वाटर कॉन्क्रीटिंग के लिए और दूसरा आपका ग्राउटिंग के पर्पस के लिए। हालांकि मैंने एक पूरी टेबल भी बना के दे दी है, जैसे कि यहाँ पे क्विक सेटिंग सीमेंट के लिए foundation, basement, under water structure यानी कि under water concreting, grouting. High alumina cement जो है वो रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स वगैरह बनाने के काम में भी आ जाता है, फायर रेजिस्टेंट मोटार बनाने के काम भी आ जाता है, ठीक है ना। इसके अलावा केमिकल अटैक से रेजिस्टेंस इसकी अच्छी होती है, तो वहां पे इस्तेमाल कर लेते हैं। रैपिड हार्डनिंग सीमेंट आपका इमरजेंसी वर्क्स में, रोड कंस्ट्रक्शन में काम आ जाता है। Low heat cement mass concreting में काम आ जाता है। तो ये सब आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो एक शॉर्टकट टेबल भी बना दी है ताकि आप इजीली रिवीजन के लिए इसका इस्तेमाल कर सकें। चलिए, which of the following metal is extracted from chalcopyrite ore, ठीक है ना, चैल्कोपायराइट ओर से कौन सा मेटल एक्सट्रैक्ट किया जाता है? मैग्नीशियम, आयरन, कॉपर या फिर एल्यूमिनियम। तो आपको पता होना चाहिए कि मैग्नीशियम जो है वो मैग्नेसाइट से मिलता है, आयरन जो है वो हेमेटाइट से मिलता है, कॉपर जो है आपका चैल्कोपायराइट से मिलता है और एल्यूमिनियम आपका बॉक्साइट से ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है ना। तो यहां पर बेस्ट सूटेबल आंसर क्या हो जाएगा गाइस? वो हो जाएगा कॉपर, ठीक है। तो देखिए मैंने देखा है कि कई जितने भी नए नए क्वेश्चंस उसमें काफी सारी ज्यादा गलतियां हो रही हैं बच्चों की तरफ से, और मैं चाहता हूं कि आप गलतियां करें, क्योंकि गलती करके हम सीखते रहते हैं और जो भी गलती करनी है वो यही करनी है, एग्जाम में नहीं करनी है। क्लियर होगी मेरी बात, I hope, ठीक है भाई, ठीक है। अच्छा एक ये गलत यहाँ पे लग गया, चलो आगे चलते हैं, कोई बात नहीं, अब यहाँ पे लगना चाहिए, ठीक है ना। The rocks that are volcanic origin, जो रॉक्स वॉल्केनिक ओरिजिन के होते हैं and are formed as a result of solidification of molten mass lying below और above the surface of the earth, ठीक है ना, उसको इग्नियस रॉक्स कहते हैं। मेटामॉर्फिक, सेडिमेंट्री या फोलिएटेड, ऐसे रॉक्स को हम इग्नियस रॉक्स कहते हैं। अच्छा एक मेरा सवाल है आपसे कि इग्नियस रॉक्स स्ट्रॉन्ग होते हैं या सॉफ्ट होते हैं, मतलब हार्ड रॉक्स होते हैं या सॉफ्ट रॉक्स होते हैं, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है ना। इसके दो बेस्ट एग्जाम्पल भी कमेंट सेक्शन में जरूर देंगे। अब देखिए मैंने इसके लिए भी आप सारे के सारे क्लासिफिकेशंस याद रख सकें, इनके लिए भी शॉर्टकट टेबल्स आप लोगों के लिए बना दी हैं। इग्नियस रॉक्स के जो बेसिक दो कॉमन एग्जाम्पल हैं वो है बसाल्ट और ग्रेनाइट। इसके अलावा भी example diorite, sorry dolerite, trap, syenite, rhyolite और गैब्रो, ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो कि इग्नियस रॉक्स है। इग्नियस रॉक्स बेसिकली हार्ड होते हैं, ठीक है ना, अच्छी खासी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, इसीलिए आप ग्रेनाइट का इस्तेमाल आप देखिए पियर कंस्ट्रक्शन, एबटमेंट में कई जगहों पर इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब उसके बाद अगर मैं बात करता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which of the following bureau of Indian standard provides a value of flakiness index and elongation index of coarse millable aggregates और एग्रीगेट्स, ठीक है ना। बेसिकली वो कह रहा है कि कोर्स एग्रीगेट्स के लिए मुझे बता दो कि वैल्यू ऑफ फ्लेकीनेस या फिर इलोंगेशन इंडेक्स की वैल्यू आपको कौन सा इंडियन स्टैंडर्ड कोड प्रोवाइड करता है। तो ऐसे कोडल क्वेश्चंस भी आ जाते हैं आपसे एग्जाम के अंदर। और इसमें मेरी बात एक रिकमेंडेड है काफी ज्यादा कि भाई कई सारे बच्चों के मन में एक सवाल रहता है कि मैं इतने सारे इंडियन स्टैंडर्ड कोड कैसे याद रखूंगा। तो मैंने अक्सर आपसे बोला है कि एक कॉपी आपके पास अलग होनी चाहिए, उसमें दो पेज में जो भी इंडियन स्टैंडर्ड कोड आपको क्वेश्चंस के दौरान मिले सिर्फ वो वो इंडियन स्टैंडर्ड कोड अपने पास लिखते रहें, और जब एग्जाम देने के लिए जाएंगे तो उस दिन एक बार नजर मार लेंगे, बस इतना करना। याद करने की कोशिश करेंगे नहीं होगा। अगर मेरी बात क्लियर है तो यस कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, ठीक है ना। अब यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंडियन स्टैंडर्ड कोड कौन सा किसके लिए इस्तेमाल होता है। देखिए I S two three eight six, ठीक है ना। अब थ्री एट थ्री जो, जो है वो specifications for fine and coarse aggregate के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन ये तो किसके लिए कह रहा है, ये तो कह रहा है कि मुझे फ्लेकीनेस इंडेक्स और इलोंगेशन इंडेक्स की वैल्यू जो प्रोवाइड कर सके, ठीक है ना। तो यहां पर इसके भी कुछ छह पार्ट हैं। पार्टिकल साइज एंड शेप बताने के लिए पार्ट वन इस्तेमाल होता है, और शेप एंड साइज के बेसिस पे ही साइज के बेसिस पे ही इलोंगेशन इंडेक्स और फ्लेकीनेस इंडेक्स तय किया जाता है। तो आंसर क्या आ जाता है, पार्ट वन आ जाता है। तो आंसर तो फिलहाल डी होना चाहिए। उसके बाद डेलीटेरियस मटेरियल उसके अंदर कितने होंगे ये पार्ट टू से पता चलता है। उसकी specific gravity, density, void, absorption सब निकालने के लिए पार्ट थ्री, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज के लिए पार्ट फोर, अनसाउंडनेस निकालने के लिए पार्ट फाइव, और आपका mortar making properties of fine aggregates के लिए आपका पार्ट सिक्स। तो मैंने सारे कोड मेंशन कर दिए हैं, आप क्लास के बाद रिवीजन के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन as per the question D will be the right answer, part one, ठीक है। चलिए, dash are generally synthetic polymeric materials and consist of either woven और non woven fabrics. They are generally used for separation, drainage, filtration and reinforcement. Geogrids, geotextiles, geomembranes या जियो कंपोजिट्स। अगर नहीं आता है तो नहीं पता लिख देंगे कमेंट सेक्शन में। जितना मेरी समझ है ज्यादातर बच्चों को इसका सवाल का जवाब नहीं आता होगा, लेकिन ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर, ठीक है ना। और ये मैं आप समझा देता हूं, देखो बेसिकली, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि सबसे पहले मैं जियो टेक्सटाइल पे आ जाता हूं। आपने इस तरह का रोड में देखा होगा, एक जाली सी बिछाते हैं रीइंफोर्समेंट टाइप की और फिर इसके ऊपर रोड बना देते हैं, क्योंकि ये बेसिकली क्या करता है, ये बेसिकली आपका फिल्ट्रेशन, सेपरेशन या फिर एक रीइंफोर्समेंट का काम करता है एक सॉइल के अंदर, कि जो लेयर इसके ऊपर बिछाई जाएगी वो बेसिकली आसानी से कंप्रेस नहीं होगी, ठीक है। तो रीइंफोर्समेंट का काम करेगा, दोनों ऊपर और नीचे वाली लेयर को सेपरेट करने का काम करेगी।
ठीक है ना। तो ये जियो टेक्सटाइल का काम हो गया। दूसरे हैं जियो मेम्ब्रेन्स। जियो मेम्ब्रेन आप देखेंगे जैसे आपको कैनाल लाइनिंग करनी है तो आपने एक पॉलिथीन शीट टाइप की ले ली, ठीक है ना, एक सिंथेटिक शीट ले ली, जिससे कि आप क्या कर सकें, जैसे मान लेते हैं आपने देखा होगा जो गाजियाबाद वगैरह गए होंगे, कभी दिल्ली गए होंगे या बड़े बड़े शहरों में गए होंगे, तो लैंडफिल मेथड आप इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में पढ़ते हैं, तो बड़े बड़े लैंडफिल्स बनाए जाते हैं। अब लैंडफिल्स में बेसिकली क्या होता है कि बहुत सारा कूड़ा वहां पे इकट्ठा होता है, उसके डिकम्पोजिशन की वजह से बहुत गंदा गंदा वेस्ट, लिक्विड वेस्ट उसमें से प्रोड्यूस होता है, जिसे लिचेट कहते हैं। वो ग्राउंड के अंदर पेनिट्रेट ना कर पाए तो हम नीचे से क्या कर देते हैं, एक इस तरह की जियो मेम्ब्रेन की लेयर बिछा देते हैं, जिसकी वजह से वो ग्राउंड में पेनिट्रेट नहीं कर पाता। तो इन्हें जियो मेम्ब्रेन्स कहा जाता है। ये देखिए आपको नजर भी आ रहा होगा, ठीक है। तो लैंड फिलिंग के अंदर, कैनाल लाइनिंग के अंदर, टनल लाइनिंग के अंदर, इस इनमें बेसिकली हम इनका इस्तेमाल करते हैं गाइस, ठीक है। उसके बाद जियो ग्रिड्स हैं एक। जियो ग्रिड्स आप देखेंगे तो आपने देखा होगा कई बार रोड में आप लोग मूव करते हैं, पहाड़ वगैरह में आप जाते होंगे, ठीक है ना, तो वहां पर आपने देखा होगा साइड से मिट्टी को रिटेन करने के लिए इस तरह की जाली टाइप की लगी होती है, ठीक है ना, इनको जियो ग्रिड्स कहा जाता है। ये एक तरह से रीइंफोर्समेंट का काम करते हैं, जो कि अनस्टेबल सॉइल को स्टेबलाइज करने के लिए, रोक कर रखने के काम आते हैं, इनको कहा जाता है जियो ग्रिड्स, ठीक है ना, सबको क्लियर है। अच्छा, उसके बाद एक लास्ट है जियो नेट्स। तो जियो नेट्स की बात की जाए तो आप ये देखिए, जहां पर भी ग्रासिंग करते हैं तो अगर वहां पे सॉइल बहुत ज्यादा स्टेबल नहीं है, ठीक है ना, तो हम क्या करते हैं वहां पर, ठीक है ना, इरोजन को कंट्रोल करने के लिए, ताकि ग्रास जो है वहां पर सही तरीके से बेसिकली क्या करती रहे, अपना काम करती रहे, ठीक है, तो इसको जियो नेट्स कहा जाता है, सॉइल इरोजन को रोकने के लिए गाइस, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे गाइस, क्या बफरिंग हो रही है? बफरिंग हो रही है गाइस? अच्छा, जिस जिसके फोन में बफरिंग हो रही है तो वो अपनी क्वालिटी जो है ना वो रिड्यूस कर दें। जिस जिसके फोन में बफरिंग हो रही है वो अपने यूट्यूब में सेटिंग में जाकर उसकी क्वालिटी को रिड्यूस कर दें। हो सकता है कि आप हाई डेफिनेशन में वीडियो को देख रहे हो, उसकी वजह से इंटरनेट जैसे ही वीक होता है तो आपकी क्वालिटी गिर जाती है और बफर होने लगता है, ठीक है ना। हाँ जी, क्योंकि देखिए अगर प्रॉब्लम आएगी तो मेरी तरफ से सबको आएगी। कुछ बच्चे कह रहे हैं नो बफरिंग, कुछ कह रहे हैं कि बफरिंग हो रही है। तो जिनके पास बफरिंग हो रही है इसका मतलब ये है कि वो हाई क्वालिटी में देख रहे हैं, ठीक है ना। क्वालिटी ऑफ द वीडियो थोड़ी सी रिड्यूस कर दें। जिसके पास इंटरनेट अच्छा अच्छा चल रहा होगा उसका 1080p में भी कोई बफरिंग नहीं होगा। देखिए कई बच्चे 1080p में भी देख रहे हैं, नो नो बफरिंग हो रही है, ठीक है। यस यस यस, ठीक है ना। जिस जिस जो जो रिड्यूस कर देगा वो रिड्यूस करके लिख के बता देना, रिड्यूस्ड रिड्यूस लिख देना।
करण को बहुत जल्दी है, कह रहा है क्वेश्चन लगाइए सर, किसी और को प्रॉब्लम है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप क्वेश्चन लगवा दीजिए। कह रहे सर फ्री लेक्चर है, मैं टाइम दे रहा हूँ अपना, बहुत बड़ी बात है। अरे मान जा भाई, ठीक है चलिए, ठीक है चलिए शुरुआत करते हैं, ठीक है ओके गाइस। लास्ट है जियो सिंथेटिक क्ले लाइनर्स। तो अगर आप देखेंगे जियो सिंथेटिक क्ले लाइनर्स का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, तो वेस्ट वाटर वगैरह के कंटेमिनेंट के लिए या कुछ किसी तरह का कोई वेस्ट है, ठीक है ना, हम चाहते हैं वो किसी भी तरह से क्या ना कर पाए, सीप इन ना कर पाए एक दूसरी लेयर के अंदर, तो उसमें इस तरह की लेयरिंग वाला हम लोग क्या बना लेते हैं, जियो सिंथेटिक क्ले लाइनर्स बना लेते हैं और इनका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर क्या बेसिकली क्या बनना चाहिए, ठीक है, एक आपका बनना चाहिए जियो टेक्सटाइल्स, क्यों geo textiles basically drainage, filtration, reinforcement और सेपरेशन में काम कर रहा था। अच्छा, एक है जियो सेल्स, आप देखेंगे जियो सेल्स हैं, ठीक है ना, इसको बेसिकली हम लोग कहाँ डालते हैं, जहां पर भी हमें स्टीप स्लोप्स वगैरह बनाने होते हैं, सॉइल इरोजन रोकना होता है, ठीक है ना, एक एडिशनल सपोर्ट प्रोवाइड करनी होती है, तो इस तरह के नेट्स आपको soil stabilization and soil exploration के अंदर मैं बेसिकली पढ़ाऊंगा सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक है। चलिए, the Le Chatelier's method is used to perform dash of the cement, uh, consistency test, soundness test, fineness test, initial and final setting time test. तो Le Chatelier's method basically unsoundness in the cement निकालने के काम आता है और अनसाउंडनेस ड्यू टू लाइम निकालने के काम आता है, ठीक है ना। तो आंसर क्या बनना चाहिए, बी बनना चाहिए। बहुत अच्छे। अगला question, which type of aggregates are best suitable for concrete strength and durability. आपको बताना है इनमें से कौन से टाइप के एग्रीगेट हैं जो कि बेस्ट सूटेबल माने जाते हैं स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंक्रीट के अंदर। देखिए, हमें स्ट्रेंथ अगर अच्छी चाहिए, अच्छी ड्यूरेबिलिटी चाहिए, तो हमें ऐसे एग्रीगेट्स की जरूरत होगी जो कि काफी डेंस हो नेचर में, और डेंस हो नेचर में, ठीक है ना, तो वो स्टेबल हो जाएंगे, स्टेबल हो जाएंगे तो स्ट्रेंथ अच्छी मिलेगी। और ऐसे एग्रीगेट्स हो सकते हैं वेल ग्रेडेड एग्रीगेट्स, क्योंकि वेल ग्रेडेड एग्रीगेट्स के अंदर लगभग हर साइज के पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं जेई साहब, और हर साइज के पार्टिकल्स प्रेजेंट होने की वजह से वो एक डेंस स्ट्रक्चर शो करते हैं जो कि ज्यादा स्टेबल होता है और लंबे समय तक अपना इफेक्ट दिखा पाता है, वेल ग्रेडेड, ठीक है। गैप ग्रेडेड में क्या होता है, कुछ पार्टिकल साइज रेंज गायब होती है जिससे कि वो डेंस और स्टेबल नहीं हो पाता। पुअरली ग्रेडेड के अंदर लगभग एक ही साइज के पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, पुअरली ग्रेडेड और यूनिफॉर्मली ग्रेडेड एक ही है, तो वैसे भी ये दोनों तो आंसर हो ही नहीं सकते क्योंकि आंसर एक ही हो सकता था, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे।
अच्छा, एक चीज आपको बता देता हूं, आप लोगों के लिए जो है टेस्टबुक की एप्लीकेशन पे सेल चल रही है, तो जो भी बच्चे बैच ज्वाइन करना चाहते हैं वो बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर हम सारे सब्जेक्ट्स आप लोगों के लिए कवर कर रहे हैं, ठीक है ना। और पूरी सिविल इंजीनियरिंग टेक और नॉन टेक के साथ आप थ्री फोर थ्री वन में क्या कर सकते हैं, बेसिकली एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें ये छह महीने के लिए पूरा का पूरा जो बैच होगा आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल पूरा कवर करता हुआ मिल जाएगा, जिसमें कि आप SSC je के अलावा अगर और किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं आने वाले समय के लिए, तो उसको उसके लिए भी आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Turpentine oil is use in paint as base, carrier, dryer या फिर थिनर। अब देखिए टर्पेंटाइन ऑयल, ठीक है ना, तो देखिए एक पेंट जो है कई सारे इंग्रेडिएंट्स का बना होता है और कई सारे इंग्रेडिएंट्स में एक टर्पेंटाइन भी है। Turpentine oil basically as a thinner इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम सॉल्वेंट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। और इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स, उनके एग्जाम्पल, उनके रोल सारे मैंने एक ही टेबल में डाल दिए हैं ताकि आपको याद रखने में आसानी रहे, ठीक है ना। तो जैसे कि अगर हमने यहाँ पे सवाल जो हमारा बना है सॉल्वेंट या फिर थिनर पर बना है, इसका काम होता है कि पेंट, अगर मैं मान लेते हैं पेंट लेके आता हूँ जो आधे बोर्ड में लग पा रहा है और एक पेंट लेकर आता हूं उतना ही पेंट पूरे बोर्ड में लग पा रहा है, तो ज्यादा अच्छा पेंट कौन सा है, जो ज्यादा उतना ही पेंट, उतना ही वॉल्यूम पेंट ज्यादा जगह में स्प्रेड हो पा रहा है। तो बेसिकली थिनर जो है उसकी स्प्रेडिंग पावर को बढ़ाने के काम आता है, जिसमें कि कुछ एग्जाम्पल हैं उसके टर्पेंटाइन, नेप्था और बेंजीन, ठीक है ना। ड्रायर बेसिकली पेंट को जल्दी ड्राई करने के काम में आता है। व्हीकल, कैरियर, बाइंडर जो कह लो, ये बेसिकली सारे इंग्रेडिएंट्स को एक सस्पेंशन में होल्ड करने के काम आता है। और बेस जो है वो आपका बल्क ऑफ the paint बनाता है। पिगमेंट जो है पेंट के अंदर जो कलर है वो आपको बेसिकली पिगमेंट्स की वजह से मिलता है। बेस का एक एग्जांपल जो खास आपको याद रखना है वो है व्हाइट लेड, जो कि टिम्बर के ऊपर सबसे ज्यादा सूटेबल माना जाता है। रेड लेड जो कि एंटी कोरोसिव प्रॉपर्टीज पजेस करता है, जिसकी वजह से हम इसको किस पे इस्तेमाल करते हैं, लोहे वाले मटेरियल्स पे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे थिनर बन जाएगा। Okay, white cement should have at least percent, have least percentage of, white cement में सबसे कम परसेंटेज किसकी होनी चाहिए, एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, आयरन ऑक्साइड की, सिलिका की या मैग्नीशियम ऑक्साइड की। अब देखिए मैंने पिछली क्लास में एक सवाल आपको कराया था कि ब्लैक सीमेंट हमें बनाना था। ब्लैक सीमेंट को बनाने के लिए हमने कौन से दो इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके ब्लैक सीमेंट बनाया था, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। व्हाइट सीमेंट को बनाने के लिए बेसिकली हमने क्या किया था, आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस को एक सीमेंट के अंदर जनरली चार से पांच परसेंट से रिड्यूस कर, तीन से चार परसेंट से रिड्यूस करके, ठीक है ना, लेस देन वन परसेंट कर दिया था, ठीक है। तो और उसमें कुछ क्रोम मिला दिया था, इसके साथ साथ क्रियोलाइट मिला दिया था, ठीक है। अब यहां पर हमने क्या किया है, हमें ब्लैक सीमेंट बनाना था, तो बहुत अच्छे बुंदेलखंड जो भी नाम इनका, राइस हस्क ऐश, ठीक है ना। हमने क्या किया था, पोर्टलैंड स्लैग सीमेंट के साथ rice husk, rice husk ash को मिला दिया था, जिससे कि एक ब्लैक सीमेंट का फॉर्मेशन हुआ था गाइस, ठीक है, बहुत अच्छे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Strength based classification of bricks is made on the basis of, ठीक है ना, I S three one zero one, I S three one zero two, I S three four nine five या थ्री फोर नाइन सिक्स। तो देखिए bricks is made, strength based classification अगर आपको करनी है एक ब्रिक की, तो किस इंडियन स्टैंडर्ड कोड के बेसिस पर होती है। अब फिर से कोड वाली वैल्यू, तो हालांकि जैसे कि मैंने बताया कि जो कोड पर्टिकुलरली आप सेशंस में देख रहे हैं बस उनको अलग से लिखते रहेंगे। हालांकि मैं चारों आपको बता देता हूं। थ्री वन जीरो वन हमारे किसी काम का नहीं है, ठीक है ना, जो एल्यूमिनियम की कोलैप्सिबल ट्यूब्स बनती हैं उसके काम आता है, ठीक है ना। थ्री वन जीरो टू बेसिकली जो है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बेसिस पर ब्रिक को क्लासिफाई करने के काम आता है, तो आंसर क्या बन जाएगा, बी बन जाएगा। थ्री फोर नाइन फाइव जो है बर्न क्ले ब्रिक्स में, ठीक है ना, जो बर्न क्ले ब्रिक्स हैं उन अलग अलग मेथड से बेसिकली उनको क्लासिफाई करने के काम आता है। क्लासिफिकेशन यहाँ पे लिख देते हैं क्लासिफिकेशन, ठीक है ना, ये हमारे काम का हो सकता है तो इसको याद रखेंगे, ठीक है ना। और थ्री फोर नाइन सिक्स हमारे किसी काम का नहीं है, तो दो कोड खास मैंने बताए हैं, बस इन दोनों को याद रखना है। वन जीरो सेवन सेवन जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट कोड है ब्रिक्स के लिए। जितनी भी डायमेंशन, जितनी भी स्पेसिफिकेशंस होती हैं, ठीक है ना, वो वन जीरो सेवन सेवन में समअप की जाती हैं for the burn clay solid bricks, ठीक है ना। तो थ्री वन जीरो टू का रेफरेंस लेकर वन जीरो सेवन सेवन में वैल्यूज दी गई हैं, थ्री फोर नाइन फाइव का रेफरेंस लेकर वन जीरो सेवन सेवन में वैल्यू दी गई है। तो मल्टीपल वैल्यूज वन जीरो सेवन सेवन में आपको मिलेंगी on the basis of three one zero two and three four nine five, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। The fineness of cement can be found out by sieve analysis using sieve number of, ठीक है ना। अगर आपको क्या करना है, यार ये चक्कर क्या है भाई, बच्चे भी परेशान हो रहे हैं, बच, आधे बच्चे कह रहे हैं नो बफरिंग, दो चार बच्चे कहते हैं बफरिंग, चक्कर क्या है? चलो इस पे चर्चा की जाएगी, अब बहुत रिजिड चर्चा की जाएगी आज, ठीक है। ये प्रॉब्लम आपको आएगी नहीं, एक दो बच्चों को जिनको भी आ रही है इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे आज किसी भी कीमत पर, ठीक है। फाइननेस ऑफ सीमेंट, देखिए फाइननेस, देखिए पार्टिकल का साइज जो है वो नब्बे माइक्रोन से छोटा होता है, तो नब्बे माइक्रोन के पार्टिकल्स को सीव आउट करने के लिए जो नंबर ऑफ सीव हम लेते हैं सीमेंट के अंदर, मैंने आपको खास क्लास में अगर आप नोट्स ध्यान से पढ़ते हैं तो इसके अंदर लिखकर भी बताया था, I S recommended on sieve number nine, sieve number nine के बेसिस पर, क्योंकि सीव नंबर नाइन का जो साइज होता है वो नाइनटी माइक्रोन होता है, और हमें पता है कि नाइनटी माइक्रोन के पार्टिकल्स का साइज अगर क्या कहते हैं, सॉरी सीमेंट के पार्टिकल्स का साइज अगर 90 माइक्रोन है तो वो इस नंबर की सीव से क्या हो जाएंगे, पास हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे। What is the function of chemical SO3 present in ordinary Portland cement? It imparts color and hardness, makes a cement sound, gives strength या responsible for quick setting. तो ध्यान देने की बात यह है कि ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के अंदर हमने देखा था कि सल्फर ट्राइऑक्साइड यानी कि सल्फर, ठीक है ना, सल्फर जो है जनरली एक से तीन परसेंट की मात्रा में अवेलेबल था। अगर एक से तीन परसेंट की मात्रा में अवेलेबल है तो वो वॉल्यूम को चेंज नहीं होने देता, वॉल्यूम को मेंटेन करता है, यानी कि सीमेंट को अनसाउंड नहीं बनाता, साउंड बनाता है। लेकिन अगर इसकी परसेंटेज एक्सेस में हो जाती है, यानी कि तीन परसेंट से ऊपर हो जाती है, तो यही सीमेंट को अनसाउंड बना देता है, ठीक है ना। तो हम ये कह सकते हैं, और इसकी परसेंटेज कितनी है, एक से तीन परसेंट एक सीमेंट के अंदर। तो यहां पर आंसर क्या बनना चाहिए, बी बनना चाहिए। बहुत अच्छे गाइस, ठीक है। अगला question, which of the following statement related to hydration of cement is correct. तो सीमेंट का हाइड्रेशन कब होता है, जब सीमेंट को आप पानी के साथ मिला देते हैं और जब रिएक्शन होती है और वो क्या बना लेता है, ठीक है ना, सीमेंट पेस्ट बनाता है। तो जो सीमेंट पेस्ट बना रहा है, तो सीमेंट जब पानी के साथ रिएक्ट करता है तो इस रिएक्शन को हाइड्रेशन कहा जाता है। Hydration of cement begins as soon as water comes in contact with the cement, बिल्कुल सही बात है, जब सीमेंट के कांटेक्ट में पानी आता है। कहता है hydration of ordinary Portland cement is an exothermic reaction, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इसके साथ साथ इसमें से कुछ हीट रिलीज होती है और जिन रिएक्शंस में हीट रिलीज होती है उनको एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहा जाता है। तो ये भी ट्रू स्टेटमेंट है और इस हिसाब से बोथ स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. बहुत अच्छे, बहुत अच्छे जय साहब। Which of the following pairs is incorrectly matched with respect to constituents of paint? Base white lead, vehicle lithophane, pigment copper sulphate, solvent naphtha. Solvent को हम थिनर के नाम से भी जानते हैं, जिसका एक एग्जांपल नेप्था भी है, यानी कि सही है। पिगमेंट में कॉपर सल्फेट का इस्तेमाल भी किया जाता है, कॉपर सल्फेट एक पिगमेंट है। व्हीकल में लिथोफोन नहीं, लिथोफोन एक व्हीकल नहीं है, ठीक है ना। लिथोफोन क्या है, एक बेस है, ठीक है ना, और बेस में व्हाइट लेड है, बिल्कुल अभी बताया ही था। तो लिथोफोन एक्चुअली में क्या होता है, it is a mixture of barium sulphate and zinc sulphide. ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, इंजीनियरिंग सर्विसेज में पूछा गया था कि बेरियम सल्फेट और जिंक सल्फाइड बेसिकली किसका मिक्सचर हो, मतलब इनके मिक्सचर से क्या बनता है, तो इनके मिक्सचर से जो बनता है that is lithophane and it is used as a base in paint. और ये एक सस्ती क्वालिटी का पेंट बनाने के काम आता है, जो कि बहुत ज्यादा ड्यूरेबल तो नहीं होता, ठीक ठाक अपीयरेंस दे देता है, और इसको सिर्फ इंटीरियर वर्क्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना, एक्सटीरियर वर्क के लिए इस्तेमाल नहीं करते, इसलिए इससे जो भी पेंट बनता है वो एक सस्ती क्वालिटी का पेंट होता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, तो धीरे धीरे हम सारे सब्जेक्ट्स पढ़ेंगे, ठीक है ना, पढ़ना शुरू करोगे तो पढ़ेंगे ना, तो निफ्टी जो भी अपना नाम रखकर आए हो।
है, अपना नाम छुपा रहे हो, ऐसा क्या है भैया तुम्हारे नाम में, है? चलिए बहुत अच्छे, तो लिथोफोन बेस है एक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Cement that has dash is the most suitable for achieving higher ultimate strength in a given application. तो देखिए सीमेंट में बेसिकली वो पूछ रहा है कि हायर अल्टीमेट स्ट्रेंथ कौन देता है, और हायर अल्टीमेट स्ट्रेंथ देने का काम कौन करते हैं? छोटू भाई करते हैं। कौन करते हैं? छोटू भाई। छोटू भाई मतलब जिनको हम प्यार से क्या बुलाते हैं, सब लोग लिखकर बताएंगे, ठीक है ना। तो यहां पर छोटू भाई जो हैं वो है di calcium silicate. Di calcium silicate का परसेंटेज ज्यादा होना चाहिए, और छोटू भाई को हम प्यार से बुलाते हैं कूल गाय। कूल गाय क्यों बुलाते हैं? कूल गाय इसलिए बुलाते हैं क्योंकि इनका रेट ऑफ हाइड्रेशन और हीट ऑफ हाइड्रेशन दोनों ही मिनिमम है, यानी कि सबसे कम हीट प्रोड्यूस करते हैं और सबसे धीरे से प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, H C C two S का परसेंटेज ज्यादा होना चाहिए बेसिकली डाई कैल्शियम सिलिकेट का। अगर अर्ली स्ट्रेंथ चाहिए तो किसका ज्यादा होना चाहिए? बड़े भैया का। बड़े भैया कौन? ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, ठीक है ना। छोटे भाई के बड़े भाई कौन? सी थ्री एस। चलिए बहुत अच्छे। What is the intent of frog on a standard modular clay brick? ठीक है, indent, what is the indent? 20 से 30 एम एम, 5 से 10 एम एम, 10 से 20 एम एम या 30 से 40 एम एम। तो बेसिकली एक ब्रिक के ऊपर जो फ्रॉग है, ठीक है ना, जो पर आपका जो गिरावट, जो डिप्रेशन बना होता है उसे हम फ्रॉग कहते हैं, जिसका साइज 10 इंटू चार इंटू एक एम एम होता है। और मैंने आपसे क्लास में पढ़ाते समय भी ये बात कही थी कि कहीं पे 2 सेंटीमीटर भी लिखा हो तो बुरा मत मानना, 1 से 2 सेंटीमीटर यानी कि 10 से 20 एम एम। तो 10 से 20 एम एम का मतलब ये है कि भाई साहब आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। Which of the following rock types belong to igneous rock group? ठीक है ना, इनमें से बेसिकली कौन से रॉक टाइप जो हैं वो इग्नियस की कैटेगरी में आते हैं? मार्बल, मार्बल एक मेटामॉर्फिक रॉक है। रियोलाइट ये एक इग्नियस रॉक है। शिस्ट ये एक मेटामॉर्फिक रॉक है। शेल ये एक सेडिमेंट्री रॉक है। तो इनमें से जो आपका बेस्ट सूटेबल आंसर कौन सा होगा? रियोलाइट होगा। रियोलाइट अभी मैंने इसी सेशन के अंदर अभी थोड़ी देर पहले आपको जब ये टेबल दिखाई है तो मैंने बोला भी था वहां पे रियोलाइट, रियोलाइट बोला था, उसके बाद गैब्रो बोला था। हाँ जी, क्या कह रहे हो? सुना नहीं, ध्यान से नहीं सुन रहा हूं। अरे सुनना पड़ेगा जेई साहब, पेपर देना है आपको, ठीक है ना। लोग जेई साहब तभी बुलाएंगे, अभी तो मैं ही बुला रहा हूं, लोग भी बुलाएंगे ना तभी तो काम चलेगा, सिर्फ मेरे बुलाने से काम चल जाएगा, यस और नो, ठीक है ना। तो सबको बुलाना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए मेहनत मेहनत मेहनत, एक ही चीज चाहिए, वो कर रहे हैं मिलके, ठीक है। चलिए, Which of the following is not an objective of varnishing a surface? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि सरफेस की वार्निशिंग का ऑब्जेक्टिव नहीं है? तो पहली बात तो वार्निशिंग किसमें की जाती है? जनरली वुडन सरफेसेस में की जाती है। किसमें की जाती है? वुडन सरफेसेस में। To protect the painted surface from atmospheric actions, बिल्कुल सही बात है, एटमॉस्फेरिक एक्शन से, धूप हवा पानी से बचाने के लिए। To brighten the appearance of the grain in the wood, बिल्कुल सही बात है, वुड की जो ग्रेन की अपीयरेंस है वो भी इससे बेहतर हो जाती है। जैसे कि एक आती है फ्रेंच पॉलिश, तो फ्रेंच पॉलिश आप बेसिकली अपने फर्नीचर पे करते हैं, क्यों? उसकी अपीयरेंस को बढ़ाने के लिए, that is nothing but varnish. To enhance the aesthetic appearance of painted metal, तो जी मेटल के लिए नहीं, वुड के लिए इस्तेमाल होती है जी, ठीक है ना। To render brilliance to the painted surface, हाँ ब्रिलियंस लाने के लिए, ठीक है ना, तो ब्रिलियंस लाने के लिए करते हैं जी, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही है जो not an objective है, that is सी, ठीक, तो सी आपका एक परफेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे। Which of the following objective of seasoning of wood is incorrect? ठीक है ना, सीजनिंग का जो भी ऑब्जेक्टिव रहा है उसके हिसाब से कौन सा ऐसा है जो कि इसमें गलत कह रहा है? Reduces the shrinkage and warping after the placement in structure, बिल्कुल सही बात है कि जब हम सीजनिंग कर देते हैं टिम्बर की तो उसकी वजह से उसमें श्रिंकेज और वार्पिंग होने के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है ना। Increases strength, durability and workability, बिल्कुल सही बात है, उससे उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती है, टफनेस भी बढ़ती है, हार्डनेस भी बढ़ती है, ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ती है, वर्केबिलिटी भी बढ़ती है, आप उसको इजीली आप शेप एंड साइज दे पाते हैं। इंक्रीजेस इट्स वेट, नहीं, वेट तो रिड्यूस होता है सीजनिंग करने की वजह से क्योंकि मॉइस्चर कम होता है। It makes difficult to paint, नहीं, अब पेंट करना भी आसान हो जाता है। तो दो स्टेटमेंट गलत हैं और वो इनकरेक्ट वाला कह रहा है, तो थ्री एंड फोर, यानी कि A is the right answer. A आपका एक परफेक्ट आंसर है जय साहब, बहुत अच्छे। सभी बच्चों की तरफ से सेशन में लाइक्स होने चाहिए गाइस, ठीक है भाई। Which of the following pair is not correctly matched with regard to defects of timber? एक बात बताओ यार, तुम लोग बड़े बेशरम हो यार, पूछो क्यों, पूछो क्यों, फटाफट पूछो, जल्दी पूछो, जल्दी पूछो। हाँ जी क्यों पूछो, जल्दी जल्दी पूछो, टाइम भी बचाना है। हाँ ठीक है, पहले पहले इसके दो आंसर हैं, पहले तो इंजीनियर है तो बेशरम तो होंगे ही, ठीक है, तो ये मजाक की बात है। दूसरा, ये मैंने कल बोला था कि हर सेशन के आखिरी में कोशिश करिए कि पांच में से कुछ रेटिंग दिया करिए और कुछ चीज़ें आप लिखिए कि सेशन में कैसा रहा कैसा नहीं रहा, so that I can know कि क्या अच्छा है उसको कंटिन्यू किया जा सके, क्या कुछ कम रहा जिसको इम्प्रूव किया जा सके। आपके लिए बेहतर होगा वो, है जी, आप ही के लिए काम आएगा, मतलब वो है।
तो करना है, ठीक है, हाँ ठीक है। चलिए आ जाते हैं not correctly match with regard to defects of timber, ठीक है। तो आपको जो भी इसमें सही से नहीं मैच किए गए, जैसे स्टार शेक कह रहा है there are radial splits and cracks that are wide. देखिए स्टार शेक में बता देता हूं, ये था स्टार शेक में बेसिकली बाहर वाइड होता है और अंदर की तरफ क्या होता है, पतला होता जाता है। तो कह रहा है they are radial splits of crack that are wide at circumference diminishing towards the centre, तो सेंटर की तरफ डिमिनिश हो रहा है, बिल्कुल सही कह रहा है, ट्रू है जी। कह रहा है heart shade it occurs due to shrinkage of heartwood when the tree is over matured, बिल्कुल सही बात है, ओवर मैच्योर होने की वजह से श्रिंकेज जब होता है तो वो बीच में से फट जाती है, ठीक है ना, और ये बाहर की तरफ नैरो होता रहता है, तो हार्ट वाले सेक्शन में क्रैक बड़ा होता है इसी वजह से, तो ये भी ट्रू है। Foxiness, it is a sign of decay appearing in the form of yellow और रिंग टिंग और डिस्कलरेशन ओवर मैच्योर ट्री, बिल्कुल सही बात है। ओवर मैच्योर ट्री का अगर प्रॉपर वेंटिलेशन वगैरह नहीं होता तो वो डीके को बेसिकली उसका रिप्रेजेंटेशन वो लाल पीली पड़ने लग जाती है लकड़ी। Ring gall, it is cause due to injury और इंपैक्ट, नहीं इंजरी और इंपैक्ट की वजह से नहीं होती रिंग गैल, रिंड वो बेसिकली स्वेलिंग स्वेलिंग हो जाती है पेड़ के अंदर, ठीक है। तो जैसे कि ये शेक हो गया, ये रिंड गैल हो गया, रिंड गैल डिफेक्ट में बेसिकली स्वेलिंग हो रही है, ठीक है ना। तो और ये फॉक्सीनेस, तो यहाँ पर एक ही जो है वो गलत है statement and that is D statement, यानी कि आप कह सकते हैं फोर्थ स्टेटमेंट, ठीक है। बहुत अच्छे गाइस, बहुत अच्छे। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है और इसीलिए मैंने बिल्डिंग मटेरियल्स में आपके लिए खास आसफाल्ट, तार, बिटुमिन और अलग अलग टाइप के सारे मटेरियल्स कवर किए, क्योंकि देखिए एग्जाम में वो सिलेबस में तो नहीं लिखता लेकिन क्वेश्चन पूछ लेता हूं उनसे रिलेटेड, तो आपको हर एक चीज पता होनी चाहिए, ठीक है ना। तो इसलिए मैं अचीवर्स बैच के अंदर कोशिश कर रहा हूं कि आपको हर एक चीज वो पढ़ाई जाए जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है, ठीक है। Mastic asphalt, it is the pitch residue obtained by evaporation of a volatile constituent of coal tar. Liquid asphalt is the viscous residue obtained by the distillation of asphaltic base crude oil. Cutback bitumen is derived by the distillation of asphalt in the volatile solvent. Refined asphalt is, a, is obtained by heating pitch to drive off the water and to draw off the mineral matter. अब देखिए चार स्टेटमेंट दिए तो मैं चारों के बारे में पहले आपको बता देता हूं। देखिए नेचुरल आसफाल्ट जो है बेसिकली लेक बेड से मिलता है और उसके डिस्टिलेशन करके आप बेसिकली उसको इस्तेमाल कर सकते हैं वाटर प्रूफिंग के लिए, उसको इस्तेमाल कर सकते हैं पेवमेंट कंस्ट्रक्शन में। मैस्टिक आसफाल्ट जो होता है वो बेसिकली हम क्या करते हैं, आसफाल्ट का चूरा बना के उसको सुखाकर, उसका चूरा बना के मतलब उसको पल्वराइज कर कर थोड़ा सा उसको जलाकर उसको मॉल्टन स्टेट में ले जाते हैं, हैं और मॉल्टन स्टेट में उसको अप्लाई कर देते हैं, जिसकी वजह से वो वहां पर एक ऐसी लेयर बनाते हैं जो नॉन एब्जॉर्बेंट होती है, ठीक है ना, जो कि थोड़ी सी टफ होती है, नॉइजलेस होती है, तो इसको फाउंडेशंस में इस्तेमाल कर लिया जाता है, ठीक है ना। ये थोड़ी सी डैम प्रूफिंग करने के काम भी आती है, ठीक है। एक होता है लिक्विड आसफाल्ट, तो लिक्विड आसफाल्ट क्या है, बेसिकली रेसिड्यू है विस्कस आप कह सकते हैं बिटुमिन का, ठीक है ना। इसको डिस्टिलेशन ऑफ आस्फाल्टिक बेस से बेसिकली जो क्रूड ऑयल होता है ना उससे ऑब्टेन किया जाता है, लगभग लगभग ढाई सौ या दो सौ छप्पन एग्जैक्ट जो वैल्यू थी डिग्री सेल्सियस पर। और उसके बाद अगर मैं देखता हूं तो लास्ट है कटबैक बिटुमिन, तो जो भी बिटुमिन मेरे पास है उसकी विस्कोसिटी को रिड्यूस करने के लिए अगर मैं उसको कैरोसिन या फिर किसी तरह के लाइट ऑयल या फिर किसी भी आप कह सकते हैं कि आ, इसके अलावा हम आ, एक एग्जांपल और दे देता हूं मैं आपको, कैरोसिन हो गया, कोई लाइट ऑयल हो गया, नेप्था हो गया, ठीक है ना, इसमें मिलाकर अगर तैयार करते हैं तो ये कटबैक बिटुमिन बन जाता है, ठीक है ना। तो अब इसके हिसाब से आपको चार स्टेटमेंट दिए गए हैं जिसमें कि मास्टिक एसफाल्ट कह रहा है कि मैं पिच रेसिड्यू से ऑब्टेन करके इवेप, जब उसमें इवेपोरेशन हो जाता है और उसको कोलतार से ऑब्टेन करता हूं। नहीं, मैस्टिक एसफाल्ट जो है बेसिकली नेचुरल रॉक को चूरा करके उसको क्या किया जाता है, हीट किया जाता है और उसको रिफाइन करके तब हम उसके ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। तो यहां पर पहला स्टेटमेंट बिल्कुल गलत दिया गया है, ठीक है। चलिए, सौरभ जायसवाल जी के साथ हो रहा है। अच्छा, कितने बच्चे ऐसे हैं जिनके साथ बफरिंग का इशू आता है वो यस लिखकर बताएंगे, जिन जिनके साथ नहीं आता है वो नो लिखकर बताएंगे, क्योंकि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि ऐसा इशू आता है और सेम टाइम पे कुछ बच्चे कह रहे हैं नहीं आता है। अच्छा, सौरभ अग्रवाल जी कह रहे हैं कि मैंने वीडियो क्वालिटी कम कर दिया, अब नहीं आ रहा है। तो जित, जितने भी बच्चे हैं आ, मेरा उनसे सवाल है कि क्या आप वीडियो क्वालिटी को अपने डाउन करके देख रहे हैं, क्योंकि आजकल बारिश का सीज़न है, बारिश के सीज़न में भी ऐसा हो जाता है कि आ, अगर आप हाई क्वालिटी डेफिनेशन वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब पर तो उसकी वजह से भी आपके फ़ोन की सेटिंग में आप जाके कम कर सकते हैं। मतलब यूट्यूब में जहाँ पर भी आपकी आप वीडियो देख रहे हैं तो यूट्यूब में ऐसा ऑप्शन होगा, यहाँ पे टच करेंगे तो सेटिंग, और सेटिंग में आ रहा होगा क्वालिटी। तो क्वालिटी देखो मैं भी अपनी क्या कर रहा हूँ, थ्री सिक्सटी पी कर रखी है मैंने, ठीक है ना। या, या आप डेटा सेवर क्वालिटी कर दो, डेटा सेवर क्वालिटी से क्या हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि जिन बच्चों का इंटरनेट, देखिए हम देश के ऐसे ऐसे अलग अलग हिस्सों में रहते हैं जहाँ पे इंटरनेट शायद कभी कभी इतना अच्छा नहीं हो पाता है, ठीक है। हाँ तो कोशिश करें, क्योंकि देखिए इससे नुकसान आपका होगा। ये क्लास किसके लिए कर रहे हैं, आपके लिए कर रहे हैं। अब ये क्लास जो आपके लिए कर रहे हैं, पूरे पूरे दिन बना रहे हैं, अगर ये आप ही को दिक्कत आएगी तो फिर इस क्लास का फायदा क्या होगा। हम्म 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 चलिए ठीक है, अगर इस तरह का इशू आज के सेशन में आगे भी आता है थोड़ा सा, तो थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे आज के सेशन में, ठीक है ना। और इसको मैं थोड़ा सा आज लुकआउट करूंगा, बहुत थोड़ा रिजिडली थोड़ा इसको लुकआउट करेंगे। टेक्निकल जी को पकड़ते हैं आज कि भैया क्या चक्कर है, जेई साहब का क्लास व्लास जो है थोड़ा गड़बड़ा रहा है, क्या बात है, ठीक है। चलिए, the flash setting of cement paste is due to the hydration of. Flash setting मतलब कि जो सीमेंट को जल्दी सेट कराने में मदद करे, ठीक है ना। सीमेंट को जल्दी सेट कराने में मदद करेगा एक्सेलरेटर, और एक्सेलरेटर वो केमिकल्स होते हैं जो कि बेसिकली आप कह सकते हैं जो रेट ऑफ हाइड्रेशन है सीमेंट की बढ़ा देते हैं। अब रेट ऑफ हाइड्रेशन बढ़ाने के लिए सीमेंट के अंदर हमने एक इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं जनरली एलुमिना, वो फ्लैश सेटिंग प्रॉपर्टी देता है। अब एलुमिना, अब आप कह सकते हैं अर्ली सेटिंग की जो प्रॉपर्टी है यहाँ पे बुक्स कंपाउंड के रिस्पेक्ट में दी गई है, and that will be nothing but C three A, ठीक है ना, C three tri calcium aluminate, alumina, ठीक है। तो ट्राई कैल्शियम एलुमिनेट जो की है वो अर्ली सेटिंग प्रॉपर्टी आपको प्रोवाइड करेगा। सी टू एस जो है अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ाने में काम करता है। सी फोर एफ जो है बेसिकली वो आपकी आ, आ, जो स्ट्रेंथ है वो सबसे कम प्रोवाइड करता है। और C O S O four dot two S two जो जिप्सम है वो रिटार्डर की तरह काम करता है, मतलब वो सेटिंग टाइम को आ, क्या करता है बेसिकली इंक्रीज कर देता है डिक्रीज करने की बजाय, ठीक है ना। हमें तो डिक्रीज करना है, फ्लैश सेटिंग प्रॉपर्टी चाहिए हमको, ठीक है। चलिए, the fineness modulus of coarse aggregate is in the range of, मैंने कल की क्लास में आपको बताई है, ठीक है। तो आपकी जो फाइननेस मॉडुलस की जो वैल्यू है, fineness modulus basically average size of the particles बताता है, ठीक है ना। तो फाइन एग्रीगेट की जनरली जो वैल्यू है वो लगभग लगभग दो से लेकर आपकी 3.5 तक जाती है, और जो आपका कोर्स एग्रीगेट है इसकी वैल्यू जो है लगभग छह से साढ़े आठ के बीच में रहती है, ठीक है। तो छह से साढ़े आठ की जो वैल्यू है वो एक हो सकती है इस ऑप्शन के साथ, ठीक है। तो आंसर फोर हो सकता है इस केस में, ठीक है। अगर आपसे पूछता है कि भाई मुझे कोर्स एग्रीगेट और फाइन एग्रीगेट दोनों की आप अगर मैं मिक्सचर बना लेता हूं तो उसका फाइननेस मॉडुलस लगभग ऑन एन एवरेज कितना होगा, तो वो साढ़े चार से सात के बीच में होगा। सब लोग लिखकर बताएंगे कितना होगा, साढ़े चार से सात के बीच में होगा, ठीक है भाई। उसके बाद देखते हैं English bond is provided in wood work, steel work, reinforce concrete work या फिर ब्रिक वर्क। तो देखिए इंग्लिश बॉन्डिंग बेसिकली हम मैंने कल की क्लास में आपको सिखाई भी थी कि इंग्लिश बॉन्डिंग जो है बेसिकली उसमें मैं एक लेयर में क्या करता हूँ, सिर्फ स्ट्रेचर स्ट्रेचर लगाता हूँ, ठीक है ना। दूसरी लेयर के अंदर मैं हेडर से शुरू करके उसमें एक क्वीन क्लोजर ब्रिक डाल देता हूँ ताकि मैं रूल्स ऑफ बॉन्डिंग को फॉलो कर सकूं और सारे के सारे जॉइंट्स को एक वर्टिकल अलाइनमेंट में ना आने दूं। अब ए कोर्स और बी कोर्स को क्या कर दिया जाएगा, रिपीट कर दिया जाएगा। बस ए कोर्स बी कोर्स अगर रिपीट कर देता हूं तो इससे जो बॉन्डिंग बनती है उसको इंग्लिश बॉन्डिंग कहा जाता है, ठीक है ना। और ये मैं किसमें कर रहा हूं, ब्रिक वर्क में कर रहा हूं। लेकिन वहीं पे फ्लेमिश बॉन्डिंग भी एक बताई थी। फ्लेमिश बॉन्डिंग में क्या किया था, स्ट्रेचर और हेडर को बेसिकली मैंने एक ही कोर्स में लगाया था और बी कोर्स के अंदर हेडर से शुरुआत करके फिर क्वीन क्लोजर ब्रिक को डालकर फिर स्ट्रेचर हेडर का कॉम्बिनेशन बना दिया था और ये ए कोर्स बन गया और बी कोर्स बन गया। अब ए कोर्स और बी कोर्स को मुझे क्या करना है, रिपीट करना है बस, और इससे जो बॉन्डिंग बनेगी वो फ्लेमिश बॉन्डिंग होगी। फ्लेमिश बॉन्डिंग बेसिकली आपकी अपीयरेंस ज्यादा अच्छी देती है, स्ट्रेंथ भी अच्छी देती है, लेकिन ज्यादा अच्छी स्ट्रेंथ आपको इंग्लिश बॉन्डिंग प्रोवाइड करने का काम करती है। इसलिए आप देखेंगे जितने भी कॉमनली आपके घर में जो ईंट का काम होता है वो ज्यादातर इंग्लिश बॉन्डिंग में ही किया जाता है, ठीक है भाई। तो आंसर ब्रिक वर्क हो जाएगा, ठीक है। तो अपनी जो एक क्लास है वो डेली बेसिस पे अब टेस्टबुक की एप्लीकेशन पे चलेगी, that will be a rank improvement class, और आप सभी लोगों को क्लास करनी है कल से, that will be 4 PM, कल शाम 4 बजे से होगी। तो रात की 9 बजे की क्लास तो आप लोगों के लिए कंटिन्यूड रहेगी, जिसमें कि हम लगभग हर सब्जेक्ट को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ कोई एक क्वेश्चन बेस्ड स्पेशल क्लास रहेगी on Testbook application, that is absolutely free, ताकि आप अपनी रैंक के ऊपर काम कर सकें और हर सेशन में आप अपनी रैंक को जज कर सकें, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे तो आप एक दूसरे का आंसर रट्टा मार के वो क्या कर रहे हैं, कॉपी मार दे रहे हैं, लेकिन वहां पर आप कॉपी नहीं कर पाएंगे एक दूसरे का आंसर, वहां पे एक्यूरेट रिजल्ट मिलेगा। The specific gravity of commonly available ordinary Portland cement is, तो ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है वो लगभग लगभग 3.15 होती है, ठीक है ना। इसके अलावा अगर मैं स्पेसिफिक ग्रेविटी जैसे कि आपसे पूछी जा सकती है कि मुझे ये बता दीजिए स्टील की कितनी होती है, तो स्टील की 7.85 कितनी होती है, 7.85, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। उसके बाद which of the following imparts red colour to the brick, ठीक है ना, लाल रंग जो है ब्रिक के अंदर वो किसकी वजह से होता है और जिसकी वजह से भी होता है वो कितना परसेंट होता है एक ब्रिक अर्थ के अंदर, ये आप मुझे बताएंगे। वैसे तो ब्रिक अर्थ में मैंने बोल ही दिया है, और ये आयरन ऑक्साइड की वजह से होता है, आयरन ऑक्साइड की वजह से लाल रंग देखने को मिलता है, और बेसिकली ये एक ब्रिक अर्थ के अंदर 5 से 6% की मात्रा में होता है। कितने परसेंट की मात्रा में? 5 से 6% की मात्रा में। बहुत अच्छे। If P is the standard consistency of cement, the amount of water used in conducting the initial setting time test on cement is, ठीक है। तो सीमेंट में बेसिकली जब मैं सेटिंग टाइम टेस्ट करता हूं तो वो ऑटोक्लेव एपरेटस में करता हूं, और उसमें जब मैं पेस्ट बनाता हूं तो बेसिकली 0.85 टाइम्स ऑफ पी पानी को मिलाता हूं, ठीक है ना। लेकिन इसके अलावा भी आपसे वाटर कंटेंट पे सवाल पूछे जा सकते हैं, जैसे कि जब आप कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं तो कितना पानी मिलाते हैं, तो P by four plus three percent. सब लोग लिखकर बताएंगे P by four plus three percent, ठीक है ना। टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्ट करते हैं तो कितना पानी मिलाते हैं, P by five plus two point five percent. और जब अनसाउंडनेस टेस्ट करते हैं तो फिर वहां पर कितना पानी मिलाते हैं, zero point seven eight times of P water. बहुत अच्छे, चलिए अगले पे चलते हैं। The moisture content in a well seasoned timber is, एक वेल सीजन्ड टिम्बर के अंदर मॉइस्चर कंटेंट लगभग कितना होता है, चार से छह परसेंट, छह से आठ परसेंट, दस से बारह परसेंट या पंद्रह से बीस परसेंट। तो एक वेल सीजन टिम्बर के अंदर बेसिकली हम मॉइस्चर कंटेंट को बीस परसेंट से, से नीचे रिड्यूस कर देते हैं और कॉमनली उसको ले जाया जाता है लगभग बारह परसेंट पे। तो दस से बारह परसेंट आप कह सकते हैं, ठीक है। तो दस से बारह percent, so C will be the right answer. बहुत अच्छे, ठीक है। दस से बारह परसेंट पे क्यों ले जाते हैं, दस से बारह परसेंट पे इसलिए ले जाते हैं क्योंकि उस समय ग्रोथ ऑफ the tree खत्म हो जाती है इस मॉइस्चर कंटेंट पे। और अगर आप इससे क्या करते हैं, इस टिम्बर का इस्तेमाल करते हैं कहीं भी कंस्ट्रक्शन पर्पज में, तो फ्यूचर में उसमें कोई ग्रोथ नहीं होगी। अब मान ले एक लकड़ी का इस्तेमाल किया, बीम बनाई, वो बीम बड़े हो, हो गई और घर फट के निकल गया बाहर, तो ऐसा ऐसा नहीं करना है ना, दीवार फाड़ के बाहर निकल जाए, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। The following are the test conducted on ordinary Portland cement, select the incorrect pair. अच्छा, इनकरेक्ट पेयर बताना है। साउंडनेस, uh, देखिए साउंडनेस जो है ली चैटलेज एपरेटस से निकाली जा सकती है, ऑटोक्लेव से निकाली जा सकती है, तो सही है। हीट ऑफ हाइड्रेशन बेसिकली हम कैलोरीमीटर टेस्ट से करते हैं, तो कैलोरीमीटर का इस्तेमाल किया जाता है जो कि कितनी कैलोरीज में बेसिकली वहां पे हीट प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। फाइननेस ऑफ द सीमेंट जो है हम सीव टेस्ट से निकालते हैं, एयर परमेबिलिटी टेस्ट से निकालते हैं, तो ये भी दिया है। सेटिंग टाइम जो है वो वाइकेट्स एपरेटस से निकाली जाती है, यहाँ पे कोन स्लम टेस्ट दिया है, तो कोन स्लम टेस्ट तो बेसिकली वर्केबिलिटी ऑफ कॉन्क्रीट निकालने के काम आता है। तो यहां पर जो गलत इनकरेक्टली मैच्ड है वो कौन सा है, डी ऑप्शन है, या फिर आप कह सकते हैं फोर्थ ऑप्शन है। बहुत अच्छे। Which of the following is the Bogues compound in ordinary Portland cement? अच्छा, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के अंदर भाई चार बोग्स कंपाउंड होते हैं, एक सी थ्री एस, एक सी टू एस, एक सी थ्री ए और एक सी फोर ए एफ, ठीक है ना। सी थ्री एस जो है उसको हम एलाइट बुलाते हैं, सी टू एस को हम बेलाइट बुलाते हैं, सी थ्री ए को हम सिलाइट बुलाते हैं और सी फोर ए एफ को हम फिलाइट बुलाते हैं। तो भाई यहां पर एक ही ऑप्शन दिया गया है and that will be A, so one first will be the right answer. बहुत अच्छे। According to I S one zero seven seven, I S one zero seven seven के हिसाब से the water absorption for common burn clay building bricks shall not be more than dash by the weight for class ten bricks. देखिए बेसिकली I S one zero seven seven ने क्या किया हुआ है, वन जीरो सेवन सेवन ने ब्रिक्स को दो क्लासेस में बांटा हुआ है, अप टू 12.5 और दूसरा ग्रेटर देन 12.5। तो ग्रेटर देन 12.5 के केस में जो वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट है वो 15% है और अप टू 12.5 के केस में 20% है इस कोड के हिसाब से, ठीक है ना। और क्लास 10 जो हुआ वो अप टू 12.5 के नीचे आ गया, यानी कि 20% पानी एब्जॉर्प्शन की लिमिट है। तो 20% यानी कि ए आपका सही आंसर होगा, ठीक है ना। ए आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो अप टू 12.5 20%, ग्रेटर देन 12.5 15%, और क्लास 12, क्लास 10 जो है 12 से नीचे आती है इसलिए 20% हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे। Where freezing and thawing actions under wet conditions exist, ठीक है ना, वहां पे वेट कंडीशन है, मतलब मान लेते हैं हवा में बहुत मॉइस्चर है, ठीक है ना, फ्रीजिंग एंड थॉइंग कंडीशन है वहां पे, ठीक है, ठंड पड़ रही है बेसिकली एक तरह से। Enhance durability can be obtained by the use of suitable air entraining admixtures, pozzolanas, plasticizers या फिर वाटर एडमिक्सचर्स, ठीक है ना। देखिए अगर मुझे फ्रीजिंग एंड थॉइंग एक्शन से अपने कंक्रीट को बेसिकली बचाना है, या फिर आप कह सकते हैं उस कंडीशन में भी अपने कंक्रीट को ज्यादा एफिशिएंट बनाना है, तो मैं उस केस में एयर एंट्रेनिंग एडमिक्सचर्स का इस्तेमाल करता हूं। एयर एंट्रेनिंग एडमिक्सचर्स की एक खास बात होती है कि ये इसकी वर्केबिलिटी को भी बढ़ा देते हैं, इसमें ब्लीडिंग और सेग्रीगेशन होने के चांसेस भी घटा देते हैं, और फ्रीजिंग एंड थॉइंग की कंडीशन से भी इसको ज्यादा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने का काम करते हैं एयर एंट्रेनिंग एडमिक्सचर्स, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Which cement is used in large con large mass concreting work? तो लार्ज मास कॉन्क्रीटिंग वर्क के अंदर में ऐसे सीमेंट का इस्तेमाल करना है जो कि कम हीट प्रोड्यूस करे, क्योंकि हमें पता है कि जहां पे मास कॉन्क्रीटिंग होगी वहां पे ज्यादा कॉन्क्रीट इस्तेमाल होगा, ज्यादा हीट प्रोड्यूस होगी, तो हमें ज्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं करानी है, क्योंकि हमें पता है कि वहां पर क्या हो सकता है, क्रैक्स डेवलप हो सकते हैं due to large amount of heat evolution. तो इसके लिए हम लो हीट सीमेंट को सबसे ज्यादा प्रेफर करते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। Low heat cement mass construction like dams, abutments, तो कौन सा टाइप का सीमेंट किस केस में इस्तेमाल किया जाता है ये भी मैंने यहां पर साथ में मेंशन कर दिया है, ठीक है, क्लियर है सबको, ठीक है भाई, okay. Which of the following is not an advantage of plywood? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि प्लाईवुड का एडवांटेज नहीं है? The wood shrinks और swells more across the grains, ठीक है ना। तो भाई देखिए अगर ग्रेन्स के अक्रॉस वो ज्यादा स्वेल करता है तो अक्रॉस द ग्रेन्स, तो वो एडवांटेज तो नहीं हो सकता, ठीक है ना, लेकिन not an advantage कह रहा है, ठीक है, इट है, तो ये तो स्टेटमेंट ही गलत है, क्योंकि इसमें श्रिंकेज जो है या स्वेलिंग जो है वो दोनों ही डायरेक्शन में लगभग बराबर होती है, तो स्टेटमेंट ही गलत है। और वो कह रहा है not an advantage, तो स्टेटमेंट गलत हो गया तो वो एडवांटेज डिसएडवांटेज से तो पहले ही बाहर हो गया।
It has a weak splitting resistance due to grains at the edges, ठीक है ना। तो एजेस पर प्लाईवुड की एक प्रॉब्लम ये होती है कि जनरली वो एजेस पे, क्योंकि वो कई सारी लेयरिंग करके बनी होती है, तीन प्लाई की, पाँच प्लाई की, सात प्लाई की, नौ प्लाई की, ठीक है ना, तो वो एजेस से खराब होने की और स्प्लिट होने के उसमें चांसेस काफी होते हैं, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज रहता है प्लाई में, ठीक है। It has good strength both along as well as across the grains, ये भी सही स्टेटमेंट है, ट्रू स्टेटमेंट है, तो एडवांटेज है ये तो। Plywood can be curved into desired shapes, बिल्कुल इसको जिस भी शेप में आप कर्व करना चाहें कर सकते हैं, तो ये भी एडवांटेज है, सही है। तो डिसएडवांटेज इसमें सिर्फ एक ही है and that is statement B, ठीक है भाई। Principal constituent of siliceous rock, एक सिलिशियस रॉक का प्रिंसिपल कॉन्स्टिट्यूएंट कौन होता है? सैंड, क्ले, लाइम या स्लेट। तो भाई प्रिंसिपल कॉन्स्टिट्यूएंट एक सिलिशियस रॉक का सैंड होता है, सैंड नथिंग बट सिलिका, ठीक है ना। एक सिलिशियस रॉक के कई एग्जांपल आपको याद रखने चाहिए, that is granite, that is basalt, gneiss, syenite, trap. जितने एग्जांपल याद आ रहे हैं कमेंट सेक्शन में लिखते चले जाइए गाइस, जितना लिख लिख कर याद करेंगे उतना बेहतर कर पाएँगे आप, ठीक है ना। सैंडस्टोन, साइनाइट, तो मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं, granite, basalt, gneiss, syenite, trap, sandstone, ठीक है। सैंडस्टोन में तो नाम में लिखा है सैंड, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। इसके अलावा कैल्शियस के भी याद रखेंगे, मार्बल, लाइमस्टोन, कंकड़, डोलोमाइट, जिप्सम। आर्गिलिशियस के भी याद रखेंगे, आपका स्लेट हो जाएगा, लेट्राइट हो जाएगा, शिस्ट हो जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा शेल हो जाएगा। ये सब क्या है, आपकी आर्गिलिशियस रॉक्स हैं, ठीक है भाई। Soundness of aggregate test is important for which of the following types of atmospheric condition. तो एटमॉस्फेयर, कौन सी एटमॉस्फेरिक कंडीशन के अंदर एग्रीगेट का साउंडनेस टेस्ट जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब साउंडनेस टेस्ट से यहाँ पे आवाज नहीं है, वॉल्यूम चेंज की बात चल रही है कि एग्रीगेट का जो वॉल्यूम है वो चेंज हो सकता है, तो वो चेंज हमें ना देखने को मिले। अब वो चेंज हमें जनरली तब देखने को मिलता है जहाँ पर freezing and thawing cycles basically exist करती हैं, या फिर जहाँ पर आप कह सकते हैं फ्रॉस्ट एक्शन हो सकता है एग्रीगेट के ऊपर या मटेरियल के ऊपर। तो हम कह सकते हैं concrete exposed to frost action, so D will be the right answer. बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। The crushing strength of first class burn clay brick should not be less than, तो फर्स्ट क्लास ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है वो बेसिकली 10.5 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए। सेकंड क्लास ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है वो साढ़े सात न्यूटन पर एमएम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। थर्ड क्लास ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है, ठीक है ना, वो पाँच न्यूटन पर एमएम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए। और एक कॉमन ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है वो किससे कम नहीं होनी चाहिए, आप मुझे कमेंट करके बताएँगे, ठीक है। तो हालाँकि यहाँ पर फर्स्ट क्लास के लिए पूछा है तो वो दस हो जाएगा, दस न्यूटन पर एमएम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए गाइज, ठीक है, बहुत अच्छे। The main ingredient of cement is, cement का मेन इंग्रेडिएंट क्या है? एलुमिना, आयरन ऑक्साइड, सिलिका या लाइम। तो सीमेंट का जो मेजर इंग्रेडिएंट है, आप कह सकते हैं मेन इंग्रेडिएंट है, वो होता है कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड बोले तो लाइम, जो कि 62 टू 67% होता है। सिलिका सीमेंट के अंदर 17 से 25% होता है। आयरन ऑक्साइड चार से पांच नहीं सॉरी तीन से चार परसेंट होती है। एल्यूमिना आपका इसमें 3 से 8% होता है, ठीक है ना। तो ये परसेंटेज आपको याद रखनी चाहिए क्योंकि एग्जाम में आपसे बहुत पूछी जाती है सीमेंट से रिलेटेड, एक एक लाइन याद रखनी है सीमेंट से तो, ठीक है। तो वही यहाँ पर आपका मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट क्या बना, लाइम बना। कभी कभी ऐसे भी पूछा जाता है कि दो मेजर इंग्रेडिएंट्स बताइए, एवरीवन प्लीज कमेंट कि दो मेजर इंग्रेडिएंट सीमेंट के कौन से हैं। तो एक तो आपको पता चल गया कि लाइम है, ठीक है ना, और दूसरा मेजर इंग्रेडिएंट क्या हो जाएगा, सिलिका हो जाएगा जय साहब। तो लाइम एंड सिलिका, बहुत अच्छे। Excess alkalis in cement cause alkali aggregate reaction, efflorescence, staining या फिर ऑल ऑफ these. तो देखिए एल्कलीज जो है बेसिकली सॉल्ट होते हैं जो कि ये प्रॉपर्टी पजेस करते हैं कि वो एटमॉस्फेयर में से पानी को सोखने का काम करते हैं, ठीक है ना, जिसकी वजह से जब बेसिकली क्या होता है कि सीमेंट धीरे धीरे डिग्रेड करना शुरू हो जाता है, व्हाइट पैचेस डेवलप होना शुरू हो जाते हैं उसके सरफेस में, यानी कि स्टेन्स आना शुरू हो जाते हैं, और इस वाटर एब्जॉर्प्शन की एबिलिटी को हम एफ्लोरेसेंस कहते हैं। यानी कि आंसर क्या बनना चाहिए, ऑल ऑफ these बनना चाहिए गाइस। बहुत अच्छे। Timber is a material which is isotropic, anisotropic, ductile, malleable, ठीक है ना। तो देखिए अगर मैं टिम्बर की यानी कि लकड़ी की बात करता हूं तो लकड़ी में अक्सर आपने नोटिस किया होगा कि लकड़ी की जो हमने बात करी थी क्लास में कि स्ट्रेंथ अलोंग द ग्रेन्स ज्यादा मिलती है, अक्रॉस द ग्रेन्स कम मिलती है, ठीक है ना। इसमें जो श्रिंकेज है, ठीक है ना, वो रेडियल डायरेक्शन में ज्यादा होता है, लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में कम होता है, जिसकी वजह से प्रॉपर्टीज आप देखें तो हर डायरेक्शन में सेम नहीं मिल रही हैं, तो आप इसको एन आइसोट्रॉपिक मटेरियल कह सकते हैं। अगर हर डायरेक्शन में स्ट्रेंथ सेम मिल रही होती, श्रिंकेज बराबर हो रहा होता, प्रॉपर्टी सेम हो जाती, तो हम उसे आइसोट्रॉपिक मटेरियल कह सकते थे जय साहब, ठीक है। सबको क्लियर है तो क्लियर जरूर लिखकर मुझे बताते रहें। यस एवरीवन, ठीक है ना। फिर इसके आगे बढ़ेंगे, अभी तो हमें बहुत क्वेश्चन कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि ये है क्वेश्चंस का महाकुंभ। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई। The most commonly used damp proofing material is bitumen, cement concrete, paraffin whey, cement solution. तो देखिए डैम प्रूफिंग करने के लिए हम सीमेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो इसमें सबसे बेस्ट सूटेबल मटेरियल माना गया है डैम प्रूफिंग के लिए, दैट इज बिटुमिन, ठीक है ना। बिटुमिन अगर ऑप्शन में नहीं होता तो मैं सीमेंट कंक्रीट का इस्तेमाल कर सकता था जय साहब, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे।
Increase in fineness modulus of aggregate indicates finer grading, coarser grading, gap grading या नन ऑफ द अबव। तो देखिए fineness modulus basically mean size of the aggregate बताता है, और अगर यहां पर फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू बढ़ेगी तो क्या होगा, यानी कि उसका मीन साइज भी बढ़ेगा, एवरेज साइज इंक्रीज होगा, यानी कि पार्टिकल क्या होता चला जाएगा, कोर्स होता चला जाएगा। तो वो कोर्स ग्रेडिंग को बेसिकली इंडिकेट करता है। किसको इंडिकेट करता है? कोर्स ग्रेडिंग को। अगर इसकी वैल्यू घटती रहती, जैसे कि आपको एग्जांपल दे देता हूं, कोर्स सैंड का फाइननेस मॉडुलस कितना होता है? कोर्स सैंड का होता है 2.6 से 2.9, ठीक है ना। फाइन सैंड का कितना होता है जी? फाइन सैंड का होता है टू पॉइंट, सॉरी इसका गलत लिख दिया मैंने, ये होता है 2.9 से 3.2, और फाइन सैंड का कितना होता है 2.2 से 2.6। मीडियम सैंड का कितना होता है जी? मीडियम सैंड का होता है 2.6 से 2.9, ठीक है ना। तो आप देख रहे हैं जैसे जैसे फाइन से मीडियम, मीडियम से कोर्स हो रही है, फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू भी बढ़ रही है। तो कोर्सर ग्रेडिंग को बता रहा है वो। चलिए ठीक है भाई, इंक्रीज, अच्छा सेम क्वेश्चन हो गया। The chemically precipitated sedimentary rock is, तो केमिकली प्रिसिपिटेटेड सेडिमेंट्री रॉक को हम क्या कहते हैं? ग्रेनाइट कहते हैं। मतलब उसमें कौन सा आता है? ग्रेनाइट आता है, जिप्सम आता है, क्वार्ट्जाइट आता है, मार्बल आता है। तो देखिए ग्रेनाइट आपका क्या है? एक इग्नियस रॉक है। जिप्सम आपका क्या है? एक सेडिमेंट्री रॉक है। क्वार्ट्जाइट आपका क्या है? एक मेटामॉर्फिक रॉक है। मार्बल आपका क्या है? एक मेटामॉर्फिक रॉक है। जितना लिख लिख कर याद करेंगे उतना याद रहेगा। तो यहां पर सेडिमेंट्री रॉक की कैटेगरी में कौन आता है? जिप्सम आता है। जिप्सम एक मिनरल भी होता है और जिप्सम को आप स्टोन भी कंसिडर करते हैं। यस और नो? चलिए बहुत अच्छे। The field test for the quality of cement consists in putting a small quantity of cement in a bucket containing water. A good quality cement will the float. Uh, अच्छा एक बच्चा लिख रहा है कि सर गुप्ता एंड गुप्ता क्यों? अरे चाचा मेरे, गुप्ता एंड गुप्ता अपने क्वेश्चन नहीं बनाता, गुप्ता एंड गुप्ता सारे एग्जामों से छाप कर क्वेश्चन एक बुक बनाता है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन गुप्ता गुप्ता में से नहीं है, ठीक है ना, क्वेश्चन गुप्ता एंड गुप्ता में छापे गए हैं। <laughs> ठीक है भाई, ठीक है भाई। The field test for the quality of cement consists in putting a small quantity of cement uh, in a bucket containing water. A qual हाँ देखिए इसमें क्या होगा कि अगर सीमेंट है, मैंने एक पानी के बकेट में डाला तो वो तुरंत क्या करना चाहिए, थोड़ा सा फ्लोट करना चाहिए और फिर कुछ सेकंड के बाद वो सिंक करना चाहिए, ठीक है। तो float on the surface, immediately dissolve नहीं, sink at the bottom of the bucket नहीं, ठीक है ना, प्रोड्यूस एफ्लोरेसेंस, ठीक है। तो इसमें जो क्वेश्चन की फ्रेमिंग है वो ज्यादा अच्छी तब हो सकती थी, ठीक है ना, जब वो कहता कि फ्यू सेकंड्स के लिए फ्लोट होना चाहिए और देन सिंक होना चाहिए, क्योंकि इसमें अगर टेक्निकली देखा जाए तो answer sink at the bottom of the bucket भी सही है एक तरह से, ठीक है ना, एक तरह से। क्यों? क्योंकि फाइनली तो वो सिंक ही होने वाला है, ठीक है। तो हालांकि फिर भी जो एक्सेप्टेड आंसर है, ईएससी ने जो एक्सेप्ट किया था वो float in the water surface किया था, लेकिन इसकी जो सही फ्रेमिंग है वो मैंने आपको बता दी है, ठीक है भाई।
The bricks having one or two edges rounded for use in slightly curved corners are called. तो भाई अगर मेरे पास एक ईंट है और मैंने उसके एजेस को क्या कर दिया, थोड़ा सा कर्व कर दिया है, ठीक है, तो मैं उनको क्या कहता हूं, bull nose, closure, round nose या स्पेसिफिक नोज। तो देखिए इनको नोज ब्रिक्स कहा जाता है। अगर एक एज उसकी जो क्या करी गई है, राउंडेड की गई है, तो उसे बुल नोज ब्रिक कहा जाएगा, और अगर उसके दोनों एजेस को राउंड कर दिया गया है, ठीक है ना, तो उसे काउ नोज कहा जाएगा। तो बुल नोज दिया गया हालांकि ऑप्शन के अंदर, ठीक है, बहुत अच्छे। क्लोजर ब्रिक तो वो हो जाएगी जिसको मैंने लेंथ के अलोंग आधा काट दिया, कि भाई मेरे पास ये ईंट थी, मैंने इसको ऐसे आधा काट दिया, जो आधी मेरे पास बची वो क्या है, क्लोजर ब्रिक है, ठीक है, बहुत अच्छे। Maximum permissible limit for magnesia content in ordinary Portland cement is पांच परसेंट, छह परसेंट, आठ परसेंट या फिर दस परसेंट। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो देखिए इसमें कई आंसर आ रहे हैं, एक परसेंट, पांच परसेंट, छह परसेंट, अलग अलग आंसर आ रहे हैं। जबकि मैंने क्लास में इतनी बार बता दिया, इसकी टेबल बना बना के नोट्स दे दिए, ठीक है ना, लेकिन क्या कह रहे हो, पढ़ूंगा नहीं, ठीक है। तो मैंने बताया था कि ओपीसी 33 ग्रेड के सीमेंट के अंदर मैग्नीशिया की मैक्सिमम परसेंटेज पांच परसेंट हो सकती है, 43 ग्रेड के केस में मैक्सिमम छह परसेंट हो सकती है, 53 ग्रेड के केस में मैक्सिमम छह परसेंट हो सकती है। तो किसी भी ग्रेड ऑफ द सीमेंट के अंदर मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ मैग्नीशिया क्या हो सकती है, छह परसेंट हो सकती है, ठीक है ना। लेकिन अगर वो ओपीसी 33 के लिए कहता है तो कितनी हो सकती है, पांच परसेंट हो सकती है, ठीक है। तो उसने अभी grade of the cement mention नहीं किया है, जिसकी वजह से हम छह परसेंट चूज करेंगे, लेकिन इसमें ओपीसी 33 के लिए पांच परसेंट, ठीक है भाई। Excess of silica in brick earth results in, ठीक है ना, ब्रिक अर्थ में अगर सिलिका की परसेंटेज एक्सेस मात्रा में होती है तो क्या होता है। देखिए एक सिलिका बेसिकली स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम करता है, श्रिंकेज, क्रैपिंग, सॉरी क्रैकिंग और वर्पिंग से बचाने का काम करता है एक ईंट को, 50 से 60% की मात्रा में होता है। लेकिन अगर एक्सेस मात्रा में हो जाता है तो उसमें ही क्ले पार्टिकल्स के बीच का कोहेजन रिड्यूस करना शुरू कर देता है, और रिडक्शन इन कोहेजन की वजह से ब्रिक जो हो जाती है वो ब्रिटल हो जाती है। तो इसमें लॉस ऑफ कोहेजन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? लॉस ऑफ कोहेजन। बहुत अच्छे।
Identify the feature of tilting mixtures. तो देखिए कंक्रीट के अंदर आपसे मिक्सचर्स के ऊपर भी सवाल पूछे जा सकते हैं और ये इंजीनियरिंग सर्विसेज का ही सवाल है। The tilting mixtures may have hand fed और लोडर फेड। टिल्टिंग मिक्सचर जो होते हैं जिसमें कि आप कंक्रीट मिक्सचर करते हैं, आपने देखा भी होगा आपके घर के आसपास जब भी, भी कंक्रीट बनाए तो एक मशीन लेके आते हैं, ड्रम टाइप के होता है, उसमें कंक्रीट सारे मटेरियल डाल देते हैं और मिक्स करके वो ऐसे उलटते हैं और सारा कंक्रीट बाहर, टिल्टिंग मिक्सचर है वो, ठीक है ना। तो टिल्टिंग मिक्सचर में चाहे हाथ से फेड कर दो चाहे स्किप फेड हो। स्किप फेड मतलब कि आपने इस तरह की कोई एक स्किप टाइप की बनाई हुई है, सारा मटेरियल से आता है और इसके अंदर फेड हो जाता है, ठीक है। The mixture is generally bowl shaped और डबल कोनिकल फ्रस्टम शेप, हाँ ठीक है ना, बाउल शेप्ड आप कह सकते हैं, इस तरह का होता है, ठीक है ना, या फिर डबल कोनिकल फ्रस्टम शेप हो सकता है इस तरह का, ठीक है। तो ये भी सही है। It can be tilted for discharge, discharging concrete, हाँ कंक्रीट डिस्चार्ज करने के लिए भी कर सकते हैं, ये भी सही है, ठीक है। कह रहे हैं blades are fixed outside the drum, drum के बाहर अगर ब्लेड लगा देंगे तो यार फिर वो मिक्स कैसे करेगा, ठीक है ना। तो यहां पर ऑप्शन जो होना चाहिए वो थर्ड होना चाहिए, A B and C, A B and C. तो भैया हमें ब्लेड तो ड्रम के अंदर लगाने पड़ेंगे ताकि मटेरियल अंदर डाल रहे तो मिक्स हो, बाहर कैसे लगा सकते हैं भाई, ठीक है। चलिए, basalt is an example of which of the following among, ठीक है। अच्छा, अब बसाल्ट की आपको सारी क्लासिफिकेशन बतानी है। मैंने पिछली क्लास में आपको बोला भी था खास कि बसाल्ट की सारी क्लासिफिकेशन आपको याद रखनी चाहिए साहब, तो बताएंगे सभी लोग कि भाई बसाल्ट की सारी क्लासिफिकेशन। बसाल्ट किस ग्रुप में आता है? Igneous rock. दूसरा इसको हम क्या बोलते हैं? एरप्टिव, इरप्टिव रॉक बोलते हैं। तीसरा हम इसे क्या बोलते हैं? एक्सट्रूसिव रॉक बोलते हैं। इसको और क्या बोलते हैं? वॉल्केनिक रॉक बोलते हैं। इसको और क्या बोलते हैं? सिलीशियस रॉक बोलते हैं। इसको और क्या बोलते हैं? अनस्ट्रेटिफाइड रॉक बोलते हैं। तो ये सारी क्लासिफिकेशन किसकी है? बसाल्ट की है। अब इसमें से आप चूज कर लो भाई कौन सा ऑप्शन में दिया है। इग्नियस दिया है जी, ठीक है ना, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई। अगला, which among the following rocks are formed by cooling and solidifying of the rock masses from their molten magmatic condition of the material of the earth. तो देखिए जो मॉल्टन मैग्मा, ठीक है ना, है, उसके सॉलिडिफिकेशन से जो पत्थर बनते हैं वो काफी स्ट्रांग होते हैं, जैसे कि बसाल्ट, जैसे कि ग्रेनाइट, और ये किस कैटेगरी में आते हैं? इग्नियस रॉक्स की कैटेगरी में आते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा। बहुत अच्छे, ठीक है। बसाल्ट, डोलेराइट, ट्रैप, सारे एग्जाम्पल लिखते चले जाओ। ग्रेनाइट, बसाल्ट और ग्रेनाइट सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले एग्जाम्पल हैं। रियोलाइट, गैब्रो, साइनाइट, ठीक है, ये सब आपके क्या है? इग्नियस रॉक्स हैं, ठीक। चलिए बहुत अच्छे।
Consider below statement with respect to properties of asbestos and identify the correct answer. Statement A दिया है asbestos has low heat conductivity, तो भाई लो हीट कंडक्टिविटी, और दूसरा दिया asbestos is highly resistant to acids. तो देखिए हीट कंडक्टिविटी तो इसकी लो होती है, ट्रू बात है, मैंने पिछली क्लास में ही आपको एस्बेस्टोस पढ़ाया है, और इसकी ये रेजिस्टेंस टू एसिड्स इसकी कम होती है, तो ये फॉल्स है, ये हाईली रेजिस्टेंट टू एसिड्स कह रहा है। तो स्टेटमेंट ए करेक्ट है लेकिन बी इनकरेक्ट है, ये होना चाहिए। हालांकि मैं आपको दे भी देता हूं, ठीक है ना, रेजिस्टेंस टू एसिड्स पुअर होती है और इसकी हीट कंडक्टिविटी लो होती है, ठीक है, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ठीक है। एस्बेस्टॉस की यूज आपने देखे ही होंगे, इस तरह के सीमेंट शीट्स आती हैं, इनको cement asbestos cement corrugated sheet कहा जाता है। ये एस्बेस्टॉस सीमेंट से बने सीवर पाइप हैं, ठीक है ना, तो मल्टीपल जगहों हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक हो गया भाई, बहुत बढ़िया। अगला है I S one two six zero zero के हिसाब से बताइए initial setting time of low heat Portland cement कितनी होती है? Should not be less than कितने मिनट? नब्बे मिनट, पैंतालीस मिनट, तीस मिनट, साठ minute. Yes everyone, yes everyone, yes everyone, please let me know, ठीक है ना। तो लो हीट पोर्टलैंड सीमेंट की जो इनिशियल सेटिंग टाइम है वो साठ मिनट होती है। कितनी होती है? सिक्सटी मिनट्स। तो कई लोग थर्टी बता रहे हैं, वो ओपीसी की होती है। चचा मान जाओ, मान जाओ, अब तो पढ़ लो, ठीक है ना। कल की क्लास में टेबल भी दी थी, क्या कह रहे हो? पीडीएफ डाउनलोड करके सिर्फ रख लेता हूं, खुश हो जाता हूं, हैं? डाउनलोड करके बस रखे रहोगे, ठीक है, पेपर भी देने जाओगे जेब में ही रख के आओगे, उसका कुछ नहीं बनेगा, ठीक है। तो ordinary Portland cement तीस minute, rapid hardening cement तीस मिनट, हाई एलुमिना सीमेंट साढ़े तीन घंटे, लो हीट सीमेंट साठ मिनट, ठीक है ना। डाउनलोड करके रखना नहीं है चचा, पढ़ना है उससे। Brick earth should contain about dash of silica, ठीक है, डैश ऑफ सिलिका। तो भाई डैश ऑफ सिलिका की अगर बात की जाए तो सिलिका लगभग पचास से साठ परसेंट मेजर इंग्रेडिएंट होता है एक ब्रिक अर्थ का, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम करता है, प्रिवेंट करता है क्रैकिंग को, प्रिवेंट करता है श्रिंकेज को, प्रिवेंट करता है वार्पिंग को, ठीक है ना। यस, बहुत अच्छे, ठीक है। अगला स्टेटमेंट देख लो भाई, फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ स्टोन से रिलेटेड दिया गया है। Splitting of stone minerals along the parallel planes parallel to crystal faces is called cleavage. हाँ, ट्रू स्टेटमेंट है, पिछली क्लास में मैंने आपको बताया कि क्लीवेज is nothing but जो भी उसकी लेयरिंग है उसके अलोंग उसको स्प्लिट करना, ठीक है ना। The colour of stone mineral is powdered form is known as lustre. नहीं, लस्चर नहीं बोलते हैं, गलत है, लस्चर तो शाइन होती है, आ, कलर के हिसाब से उसको बोला जाता है स्ट्रीक। पिछली क्लास में बताया था मैंने, तो भाई ट्रू है और ये दूसरा वाला फॉल्स है। A is correct and B is incorrect, यानी कि डी स्टेटमेंट सही होना चाहिए, फोर्थ स्टेटमेंट सही होना चाहिए, ठीक है, बहुत अच्छे। Identify the incorrect statement with respect to a type of stone, कंकड़।
कंकड़ के रिस्पेक्ट में देखो, कंकड़ is irregular in shape, कोई भी पत्थर रेगुलर हो सकता है यार। कंकड़ हैज अ पोरस स्ट्रक्चर, हाँ सॉफ्ट स्टोन होता है, सेडिमेंट्री रॉक है, पोरस स्ट्रक्चर होता है, और वैसे भी लाइमस्टोन है, पानी सोखता ही है। कंकड़ is a type of metamorphic rock, नहीं, कंकड़ सेडिमेंट्री रॉक है, अभी तो बोला। Nodular kankar is used to produce hydraulic lime, तो भाई कंकड़ से ही तो हाइड्रोलिक लाइम बनाते थे, हमने अभी पढ़ा ही है, ठीक है। तो आंसर क्या हो सकता है भाई आपका, इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है थर्ड है, ठीक है भाई। The decomposition of felled timber due to action of various fungus, uh, fungi is called. देखिए रिंड गैल जो है वो आपका एबनॉर्मल ग्रोथ की वजह से होती है और जब स्वेलिंग टाइप की आ जाती है, तो ये तो नहीं है। हार्ड शेक जो है वो बेसिकली आपका जो है वो एक्सेसिव हीट या श्रिंकेज की वजह से देखने को मिलता है, नहीं, ठीक है ना। चारिंग कोई डिफेक्ट है नहीं। ड्राई रॉट जो होता है बेसिकली वो फंगस की वजह से होता है, जिससे कि जो लकड़ी है वो पाउडर फॉर्म में क्या हो जाती है, डिसइंटीग्रेट हो जाती है, ठीक है। तो आंसर डी होगा। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना, आप देख रहे हैं इनकरेक्ट स्टेटमेंट वाले कितने सवाल आ रहे हैं, ठीक है भाई। और ये सवाल, ये क्वेश्चन है ग्लास के ऊपर। Lime imparts colour, brightness and shine to the glass, ठीक है। Potash renders glass infusible, makes the glass fire resistant. Soda act as an accelerator for the fusion of glass. Cullets are broken glasses added to act as a flux to prevent the loss of alkali by volatilization. Yes, Lakshman ji कह रहे हैं कि एनएचपीसी जेई में भी बहुत सारे इनकरेक्ट वाले क्वेश्चन आए थे। देखिए उसको पता है ना, जनरली हमारा माइंडसेट क्या कहता है कि सही वाला ढूंढो, हम सही वाला ढूंढते हैं, और जल्दीबाजी में एग्जाम में कभी-कभी हम प्रेशर फील करने लगते हैं, नर्वस फील होने लगते हैं, तो उस केस में हम कभी-कभी क्या कर जाते हैं, सही वाला ढूंढ के टिक कराते हैं, और उसने पूछा होता है इनकरेक्ट वाला, ठीक है ना। तो हमें एग्जाम में इन चीजों से, इन चीजों से भी बचना है। एग्जाम में एक खूबसूरती होती है बस, और वो खूबसूरती क्या है, वो खूबसूरती है कि जो इनकरेक्ट है या अगर वाला पूछ रहे हैं तो उसको कैपिटल लेटर्स में लिख देता है कम से कम, ऐसे जैसे यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। यस, चलिए मैं फिर भी बता देता हूँ। लाइम जो है बेसिकली, ठीक है ना, मैंने पिछली क्लास में भी आपको ये बताया था कि लाइम उसके अंदर फ्लूइडिटी, ड्यूरेबिलिटी और टफनेस प्रोवाइड करता है। इसी फ्लूइडिटी की वजह से, ठीक है ना, ग्लास के अंदर आप कह सकते हैं drawing, blowing, rolling, pressing, spinning, ऐसी प्रॉपर्टीज बेसिकली आ पाती हैं और इसकी वजह से आप अलग-अलग टाइप के ग्लास बना पाते हैं, ठीक है ना। और यहां पर ये क्या कह रहा है, यहां पर कह रहा है कि लाइम जो है वो कलर देता है, ब्राइटनेस देता है, शाइन देता है, नहीं, ये गलत स्टेटमेंट है। पोटैश जो है वो ग्लास को इन्फ्यूज करता है और थोड़ा सा फायर रेजिस्टेंट बनाता है, ये भी इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी पिछले साल सवाल पूछा गया है, ठीक है ना। सोडा एक्सेलरेटर की तरह काम करता है, ये पिछली क्लास में मैंने आपको बताया है, ग्लास के ऊपर अलग से लेक्चर भी आप लोगों के लिए लिया था। और कलेट्स जो होते हैं वो ब्रोकन ग्लासेस होते हैं, ठीक है ना, जो कि बेसिकली एज अ फ्लक्स काम करते हैं ताकि वॉलेटाइजेशन की वजह से जो लॉस ऑफ अल्कली है वो बेसिकली कम हो, ठीक है, तो prevent the loss of alkali, ठीक है। तो यहाँ पर एक जो स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स स्टेटमेंट है, and that is nothing but A, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Which of the following test is conducted on coarse aggregates to determine their toughness, ठीक है ना। तो देखिए कोर्स एग्रीगेट्स के ऊपर अगर मैं बात करता हूं, टफनेस डिटरमाइन करने के लिए जो टेस्ट करते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट तो एक तरह से आप कह सकते हैं उसकी डेंसनेस के लिए हो गया, ठीक है ना। क्रशिंग स्ट्रेंथ टेस्ट उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के लिए हो गया, इंपैक्ट वैल्यू टफनेस निकालने के लिए हो गया, एब्रेशन वैल्यू हो गई आपकी हार्डनेस निकालने के लिए। तो पूरा टेबल भी मैंने अटैच कर दिया है, ठीक है ना, आपको पीडीएफ में मिला भी होगा अगर आप रेगुलर पढ़ रहे हैं तो, ठीक है। तो यहां पर impact value test, impact value test toughness निकालने के लिए, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है फिर से, और ये incorrect statement good brick earth के रिस्पेक्ट में बताना है। Magnesium in brick earth imparts a yellow tint to the brick, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। ये थोड़े से स्ट्रेंथ, थोड़ी सी हार्डनेस और येलो टिंट शेड दे देता है। Good brick earth should contain about 10 to 13% of magnesia. देखिए मैग्नीशिया की परसेंटेज लेस देन 1% होती है ब्रिक अर्थ के अंदर, तो ये गलत स्टेटमेंट है। Alumina is responsible for plasticity characteristics of the earth which is important in moulding operation, बिल्कुल सही बात है, हमने कल ही इसके ऊपर चर्चा भी की है और ब्रिक के लेक्चर में भी की है। Good brick earth should contain about 20 to 30% of alumina. Alumina की परसेंटेज भी 20 से 30% होनी चाहिए, तभी वो रिक्वायर्ड प्लास्टिसिटी की जिसकी बात कर रहा है वो दे पाएगा। तो यहाँ पे एक ही स्टेटमेंट गलत है and that is second statement, ठीक है। बहुत अच्छे जय साहब। Which of the following material possess a specific gravity value equal to 3.14? देखिए ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की 3.14 कह लीजिए, 3.15 कह लीजिए, एक ही बात है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसकी याद रखेंगे। बिटुमिन की अगर आप याद रखें स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू तो देन इट इज 0.98 से 1.02 के बीच में, ठीक है ना। और वाटर की लगभग लगभग तो एक हो ही गई स्पेसिफिक ग्रेविटी। लेड की याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है भाई। अगला स्टेटमेंट दिया है एस्बेस्टॉस से, अभी अभी हमने पढ़ा भी है, ठीक है ना। Asbestos has high electrical conductivity, statement A. Statement B, asbestos is highly resistant to alkalis, ठीक है ना। तो हमने चार पांच स्टेटमेंट आपको मैंने अभी अभी दिए थे कि भाई इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ काफी अच्छी होती है, लो कंडक्टिविटी करता है हीट की, साउंड इंसुलेशन हीट इंसुलेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी इसकी लो होती है, रेजिस्टेंस टू अल्कलीज इसकी ज्यादा होती है, लेकिन रेजिस्टेंस टू एसिड्स इसकी कम होती है, ठीक है। तो अब इसके बेसिस पे आप बता सकते हैं भाई कि भाई हाई इलेक्ट्रिकल नहीं, लो लो होती है ये तो जी, तो गलत स्टेटमेंट है। हाई रेजिस्टेंस टू अल्कलीज, हाँ जी होती है, ट्रू है जी। तो पहला स्टेटमेंट गलत है इस बार और दूसरा सही है।
आ, तो ये हो जाएगा स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट वन या फिर ए इज करेक्ट, ठीक है ना जेई साहब, बहुत अच्छे। अगला, which of the following types of cement is suitable for mass concreting? Quick set cement, low heat cement, white cement या रैपिड हार्डनिंग सीमेंट। देखिए ऐसे सीमेंट का इस्तेमाल करना है जो कम हीट प्रोड्यूस करे, क्योंकि हमें पता है कि इसमें ये क्वेश्चन वैसे हमने आज के सेशन में किया भी है, रिपीट हो गया क्वेश्चन, लो हीट सीमेंट, ठीक है। तो जहां जहां पे हमें मास कॉन्क्रीटिंग वर्क जैसे बड़े बड़े डैम्स, बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स, पावर प्लांट बनाना है या फिर बड़े ब्रिजेस बनाने हैं, तो वहां पे हम लो हीट सीमेंट का इस्तेमाल करने वाले हैं, ठीक है। Identify the type of defect in timber due to abnormal growth, ठीक है ना। तो ये आपको ऐसे इस तरह से फोटो दिया गया था एक बार पेपर में, ठीक है। तो मैंने जितने जेई के पेपर से जो आपके सवाल बने हैं, एई के पेपर में सवाल बने हैं, ईएससी के पेपर में सवाल बने हैं, मैंने सारे क्वेश्चन वहां वहां से उठा उठा के, ठीक है ना, और शॉर्टलिस्ट करके सारे सेशन सारे क्वेश्चन महाकुंभ के इस सेशन में डाल दिए, ठीक है ना। तो आपने कल लगभग पिछहत्तर क्वेश्चन लगाए थे एक सेशन के अंदर। आज के सेशन में मुझे लगता है हमने कितने क्वेश्चन कर लिए हैं, पचासी कर लिए हैं अभी तक, कितने कर लिए हैं बताना एक बार मुझे अगर आप काउंट कर रहे हैं तो, ठीक है। तो this is nothing but rind gall defect, abnormal growth, swelling आ जाना पेड़ के अंदर, ठीक है, तो इसको रिंड गैल डिफेक्ट कहा जाता है। बहुत अच्छे, अस्सी से तो ऊपर हो गए, अस्सी से ऊपर हो गए। Which of the following types of cement uses relatively high purity lime for its manufacturing? तो हाई प्योरिटी लाइम का आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो high purity lime white cement, Portland slag cement, high alumina cement या फिर पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको सीमेंट पढ़ाते समय भी कराया था, अगर आपने सीमेंट का लेक्चर किया है तो, ठीक है ना, क्योंकि ये सवाल भी आपसे एक जेई के पेपर में पूछा गया है, तो और ईएससी में पूछा गया था, फिर ये रिपीट हुआ था जेई में एक्चुअली, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, हाँ क्या कह रहे हो, ठीक है भाई पढ़ रहे हो, मतलब व्हाइट सीमेंट, क्योंकि व्हाइट हमें इसका रंग चाहिए और हाई प्योरिटी लाइम का जो कलर होता है वो प्योर व्हाइट होता है, इस वजह से व्हाइट सीमेंट के मैन्युफैक्चरिंग के लिए मैं हाई प्योरिटी लाइम का इस्तेमाल करता हूं। उसकी प्योरिटी कितने परसेंट होती है सभी लोग बताएंगे। Which of the following types of glass is most suitable for making lab equipment and cooking utensils? तो मैंने आपको यही दो खास एग्जांपल दिए थे, ठीक है ना, अभी ग्लास के लेक्चर के अंदर भी, और ये भी आपसे किसमें पूछा गया, ईएससी में पूछा गया है। तो लैब इक्विपमेंट और कुकिंग यूटेंसिल्स बनाने के लिए जो आप ग्लास इस्तेमाल करते हैं वो कौन सा ग्लास होता है, borosilicate glass, lead glass, soda ash glass या टिंट ग्लास। तो इसके लिए भी एक शॉर्टकट टेबल बना दी है, ठीक है ना, ये सोडा लाइम ग्लास कह लो, सोडा ऐश ग्लास कह लो, सॉफ्ट ग्लास कह लो, विंडो ग्लास कह लो, तो डोर और विंडो में इस्तेमाल होता है। पोटैश लेड ग्लास जिसको फ्लिंट ग्लास भी कहते हैं, electric bulb, lens, ornamental glass बनाने का काम आता है। बॉटल ग्लास जिसे कॉमन ग्लास भी कहते हैं, बॉटल्स बनाने का काम आता है। बोरोसिलिकेट ग्लास जिसको हम प्रिक्स ग्लास भी कहते हैं, ये लैब इक्विपमेंट्स और आपका ग्लास के यूटेंसिल्स बनाने के काम आता है। तो यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, बोरोसिलिकेट ग्लास। यही साहब बहुत अच्छे। तो सभी बच्चों की तरफ से एक जोरदार क्लैपिंग आप एक दूसरे के लिए जरूर करनी है आपको, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं और सेशन के अंदर कोशिश करेंगे कि हर बच्चे की तरफ से लाइक्स होने चाहिए। बहुत बढ़िया।
Identify the incorrect statement with respect to laterite stone. Laterite stone मैंने कल भी इसके ऊपर चर्चा की है आप लोगों से। तो लेटराइट स्टोन की बात की जाए, is a type of igneous rock? नहीं, लेटराइट स्टोन तो सेडिमेंट्री रॉक होता है, तो गलत है जी, ठीक है ना। Laterite stone is suitable for rough stone masonry work. Rough stone masonry work के लिए कर सकते हैं, हाँ ठीक है, क्योंकि बहुत ज्यादा अच्छा स्टोन तो है नहीं। Laterite stone can be split into slab, हाँ सॉफ्ट होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ होती नहीं है तो स्प्लिट कर लो। Laterite stone has porous and cellular structure होता है, मैंने कल भी बताया था कि इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा सा कैविटी स्ट्रक्चर होता है, पोरस होता है ये नेचर में, ठीक है। इसकी स्ट्रेंथ जो होती है वो दो से चार न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होती है। कितनी होती है सब लोग लिखकर बताएंगे, दो से चार न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। तो बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं होती है, इसमें आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस ज्यादा होती है। तो इसमें एक गलत स्टेटमेंट जो हमें मिल जाता है वो पहला ही स्टेटमेंट है। बहुत अच्छे। अगला स्टेटमेंट बहुत जानदार स्टेटमेंट है और ये दिया गया है with respect to stones, glassy, greasy, dull and metallic are few types of lusters in mineral. Statement B, the shine of the surface of the mineral and its appearance under reflected light is known as streak. ठीक है ना, तो देखिए स्ट्रीक जो है बेसिकली उसके कलर की बातचीत होती है। शाइन का मतलब तो क्या है यहाँ पे, लस्चर है, ठीक है ना, लस्चर है। तो आपको बताना है, अभी अभी हमने सेशन में बेसिकली इसके बा, इसके बारे में दो बार बातचीत करी भी है। और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लस्चर हैं कि भाई कहीं पे ग्लासी नजर आ रहा है, कहीं पे डल नजर आ रहा है, कहीं पे मेटालिक नजर आ रहा है, तो वो उसका शाइनी तो है अलग अलग टाइप का। आप कहते हैं मेटालिक लुक में गाड़ी लेके आया हूं, ये थोड़ी सी ग्लासी लग रही है, ठीक है, थोड़ी सी डल आ रहा है इसका शाइन, ठीक है, तो लस्चर है वो बेसिकली, ठीक है। तो यहां पर आप कह सकते हैं कि पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा क्या है, गलत है, ठीक है ना। First statement is true but the second is false. बहुत अच्छे जय साहब। Which of the following properties of cement is determined using Blaine's air permeability test apparatus? ठीक है, तो Blaine's air permeability test apparatus की मदद से आप क्या निकालते हैं, क्या निकालते हैं गाइस, क्या निकालते हैं, फाइननेस निकालते हैं, ठीक है ना। और फाइननेस जो इसकी आ, आ, आप बताते हैं वो किस यूनिट में बताते हैं, यस किस यूनिट में बताते हैं, यूनिट बताएंगे, यूनिट बताएंगे, किस यूनिट में बताते हैं, मीटर स्क्वायर पर केजी, ठीक है ना, या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम, ठीक है। और आप इससे एग्जाम में इस तरह से भी पूछा गया एक बार, ठीक है, तो it will be area per unit mass, लिखकर बताएंगे एरिया पर यूनिट मास, सभी लोग लिखेंगे कमेंट सेक्शन में एरिया पर यूनिट मास, क्योंकि जनरली हम लोग कैसे बताते हैं, mass per unit area, mass per unit area, लेकिन और ऑप्शन में वो भी देगा मास पर यूनिट एरिया, तो हम टिक वो मार देते हैं। और ऐसा नहीं है कि हम पढ़ नहीं रहे हैं, गलती होती है, इसी गलती से बचना है, इसलिए जितना लिखेंगे उतना बढ़िया रहेगा। Area per unit mass, area per unit mass, area per unit mass, ठीक है।
आ, ये आपके लिए है नहीं क्वेश्चन, ठीक है, ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है। और आज के साथ हम आज का सेशन पूरा करते हैं। सभी लोग सेशन के बाद दो काम करेंगे, एक इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे सेशन के बाद, और दूसरा आप इस क्लास की जो भी रेटिंग हो सकती है पांच में से वो जरूर दें, ठीक है ना। तो बेशरम जेई ना बने, ठीक है ना, काम के जेई बने, और सेशन को जरूर रेटिंग दें पांच में से एक, ठीक है ना, after the session comment section के अंदर, ताकि आंसर भी मिल सके, रेटिंग भी मिल सके एक अच्छी, और हो सके मैंने अपनी तरफ से काफ़ी अच्छी कोशिश की है तो मेरे को तो पाँच ही लगता है, आपको जो लगता हो वो दे दीजिएगा। कुछ अच्छे पॉइंट्स और जो बुरे पॉइंट्स दोनों जो लगते हो वो ज़रूर लिखेगा, ठीक है ना, ताकि मैं आइडेंटिफाई कर सकूं, अच्छे पॉइंट्स को कंटिन्यू किया जा सके और कुछ खराब पॉइंट्स होंगे तो उनको इंप्रूव किया जा सकेगा, ठीक है। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस क्लास का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मेरे Telegram group shubham agarwal sir testbook में मिल जाएगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अब हम मिलेंगे कल शाम चार बजे टेस्टबुक की एप्लीकेशन में, तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा टेस्टबुक की एप्लीकेशन। और कल शाम चार बजे हम मिलेंगे रैंक इंप्रूवमेंट क्लास में, क्योंकि सिर्फ पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है, अपनी रैंक को इंप्रूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब तक हमें अपनी अपनी रैंक सभी बच्चों के कंपैरिजन में नहीं पता चलेगी तब तक हम इंप्रूव नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो पढ़ना भी है, उस पर क्वेश्चन भी लगाने हैं और उसके बाद रैंक भी इंप्रूव करनी है। तो थ्री स्टेप प्रोसेस है, ठीक है ना। तो हमने दो स्टेप प्रोसेस हमने ऑलरेडी कंप्लीट किए हैं इस टॉपिक पे, बट अब बारी है रैंक को इंप्रूव करने की, एनालाइज करने की, and that will that will be done at 4 PM tomorrow at Testbook application. Take care, good night and जय हिंद। सभी लोग सेशन के अंदर लाइक एंड चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे भाई।
On this Friendship Day, Testbook Super Coaching का मित्रों sale. Get courses from top teachers of India and save a lot. So अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं then this sale is for you. Testbook का मित्रों sale. Get up to 90% off on all super coaching courses.